नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल के ऊपर। मेरा नाम है Sandeep Jyani. मैं उम्मीद करता हूं आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। A very good evening to all of you. आज के इस सेशन के अंदर दोस्तों एक नया सब्जेक्ट हम स्टार्ट करने वाले हैं, that is highway engineering. इससे पहले हम कंक्रीट टेक्नोलॉजी पढ़ चुके हैं। कंक्रीट के रिलेटेड अगर हम बात करें तो आप चाहे सिलेबस चेक कर लीजिएगा, जो जो सिलेबस के अंदर चीजें मेंशन थी हमने सारी की सारी एज it is complete कर दी, इंक्लूडिंग एक एडिशनल टॉपिक जो बनता है कि कंक्रीट स्ट्रक्चर्स के अंदर क्या क्या डिफेक्ट्स आते हैं, क्या प्रॉब्लम्स आती हैं, किस तरीके से हमें उन्हें मेंटेन करना है और रिपेयर करना है, ये भी हमने पढ़ लिया था। नया सब्जेक्ट है Highway Engineering. Highway Engineering की अगर बात की जाए तो ये ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग का हिस्सा है। ये सब्जेक्ट हेल्पफुल रहेगा जितने भी Civil Engineering संबंधित एग्जाम्स हैं, चाहे आप बात कर लीजिए SSC JE की, स्टेट के जो भी आपके एई जेई एग्जाम है उनके लिए, या फिर gate और इंजीनियरिंग सर्विसेज सभी के लिए इक्वली हेल्पफुल होगा। एक बार मैं फिर से बता दूं कि जो भी पोर्शन हम पढ़ते हैं वो एई जेई एग्जाम जो है उनसे थोड़ा ऊपर लेवल तक का हम पढ़ते हैं। अगर आपको gate और इंजीनियरिंग सर्विसेज के लिए पढ़ना होता है तो उसके लिए जो कुछ additional topics and level of questions जो है वो आपको एलिवेट करना होगा। अदरवाइज बाकी सारी चीजें जो है वो लगभग सेम ही रहेंगी और आपके सारे काम आने वाली ही चीजें हैं, चाहे आप जो मर्जी एग्जाम दीजिएगा। दोस्तों अगर आप स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल पढ़ना चाहते हैं तो अभी ऐप के ऊपर अपना कोर्स चल रहा है। ऐप का आपको लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और साथ ही साथ में पिंड चैट के अंदर भी मिल जाएगा। ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा, जिससे कि वहां पर फ्री पीडीएफ्स भी मिलती हैं, सेशंस जो है वो भी मिलेंगे, पेड वाले भी, फ्री वाले सेशंस भी आपको देखने को मिलेंगे, तो वो आप पढ़ सकते हैं। फिलहाल जो टॉपिक चल रहा है वहां वो shear force diagram, bending moment diagram चल रहा है। एक केस अभी हमने किया है कैंटिलीवर का, कल से सिंपली सपोर्टेड का हम शुरू करेंगे। हमारे सेशंस कुछ इस प्रकार से होते हैं कि सुबह नौ बजे हमने जो चीज पढ़ ली, उसके बाद इलेवन पी एम पर, इलेवन ए एम पर नौ बजे से ग्यारह बजे ये सेशन चलेगा। कई बार साढ़े ग्यारह तक भी हो जाता है, नाइन से इलेवन थर्टी भी हो जाता है। फिर उसके बाद आप नेक्स्ट सेशन जो हमारा होगा वो प्रैक्टिस सेशन जो हमने इसमें पढ़ लिया उसी को आगे हम कंटिन्यू करते हैं। आप कोड यूज कर सकते हैं NEWSTART, जिससे कि आपको टेन परसेंट इंस्टेंट ऑफ मिलेगा कोर्स के ऊपर। अब बात करते हैं इस सब्जेक्ट की। इस सब्जेक्ट की अगर हम बात करें Highway Engineering, अब कुछ मित्र कह रहे हैं कि सर बीएमसी पढ़ना चाहिए था, कुछ कह रहे हैं इरिगेशन पढ़ना चाहिए था, कुछ दोस्त कह रहे हैं कि अभी सर इजी इजी सब्जेक्ट यहाँ पढ़ा रहे हैं, टफ ऐप पे पढ़ा रहे हैं। ऐसा कुछ भी नहीं है। आप जो भी मित्र आप बताते हैं मैं वही यहाँ पे करवा रहा हूँ। आप जो सब्जेक्ट बोलते, जो मेजॉरिटी केसेस में बोल देते, वही कर लिया जाएगा। फिर भी आने वाले समय में लोकतंत्र की हत्या ना हो और आप सभी के विचार जो हैं वो पूरे तरीके से <clears throat> एक्नॉलेज किए जाएं, उसके लिए हम पोल सिस्टम अप्लाई कर लेंगे, चाहे वो यूट्यूब पे हो चाहे वो TELEGRAM CHANNEL पे हो। जो भी नया सब्जेक्ट स्टार्ट करना होगा, जो भी आप मैक्सिमम कमेंट्स किया करेंगे इस सब्जेक्ट के बाद, Highway Engineering के बाद जो भी आप कमेंट किया करेंगे उस पर एक पोल करवा लिया जाएगा। जो मैक्सिमम पोल आएगा वही सब्जेक्ट हम स्टार्ट कर लिया करेंगे। ठीक है, किसी भी तरीके से परेशान होने की जरूरत नहीं है और दूसरी दिशा में दिमाग लगाने की तो कतई आवश्यकता नहीं है, ठीक है। मैंने ये सब्जेक्ट, मेरा जो मोटिव था यहाँ पर वो ये था, कंक्रीट छोटा सब्जेक्ट फटाफट खत्म हो गया। Highway Engineering वो सब्जेक्ट ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग का जिसमें वेटेज अच्छा खासा रहता है लेकिन है सब्जेक्ट छोटा और बिल्कुल एकदम सॉलिड सा पोर्शन है कि यहाँ से सवाल बनते हैं, बस उतना पढ़ना है, तो हमारा कवरेज जो है वो ज़्यादा अच्छा हो रहा है। इसी वे में ये सब्जेक्ट हमने स्टार्ट किया। Anyways let us begin. Highway engineering की अगर मैं बात करूं तो Highway Engineering के अंदर ज्योमेट्रिक डिजाइन वो पोर्शन है जो ज्योमेट्रिक डिजाइन मैक्सिमम जो आपसे पूछा जाता है एग्जाम में, जो मैक्सिमम पोर्शन 80 टू 90% क्वेश्चन जो आते हैं अगर, तो वो हाईवे के ज्योमेट्रिक डिजाइन वाले पोर्शन से आते हैं। उसके बाद अगर हम बात करें तो ट्रैफिक इंजीनियरिंग वाला पोर्शन आ जाता है। उसके बाद भी अगर हम बात करें तो पेवमेंट मटेरियल और जो छोटा मोटा बच जाता है। रेलवे इंजीनियरिंग से कभी कभार एग्जामिनर जाग जाता है तो रेलवे से भी क्वेश्चन पूछ लेता है, तो वो भी हम पढ़ लेंगे, लेकिन फिलहाल मेजर पोर्शन हाईवे के ऊपर फोकस करने वाले हैं। अब हाईवे के अंदर भी शुरू शुरू में कहानियां आ जाती हैं, शुरू शुरू में कुछ कहानियां आ जाती हैं जो कि हाईवे की मतलब कहां से शुरुआत हुई, असीरियन एम्पायर, रोमन एम्पायर, वो सारी कहानियां वो फिलहाल नहीं पढ़ेंगे। हम कहां से शुरू करेंगे, मॉडर्न डे हाईवे और उसके डिजाइन के पॉइंट ऑफ व्यू से, जो इंजीनियर का काम है हम उससे शुरू करेंगे। उसके बाद हिस्ट्री अलग से एक सेशन रख लेंगे, उसके अंदर हम हिस्ट्री पढ़ लेंगे कि कहां से शुरुआत हुई, मॉडर्न डे हाईवे तक कैसे पहुंचे। तो वो हिस्ट्री वाला पोर्शन फिलहाल आपको नींद ना आए इसीलिए मैं यहां पर नहीं करवा रहा, वो हम करेंगे ये जब सारा हमारा कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद। शुरू करते हैं टॉपिक से। टॉपिक से भी अगर हम बात करें तो कुछ छोटी-छोटी चीजें, छोटे-छोटे सवाल जो हैं वो पूछ लिए जाते हैं सर्वेइंग के अंदर भी, हाईवे के अंदर भी। अब एक ही बात को बोलने के दो तरीके होते हैं। एक तो आपको ये बोल दिया जाता है कि ये टॉपिक सर्वेइंग में पढ़ते हैं ना, तो वो है, और फिर उसके बाद पढ़ा दिया जाता है। फिर उस चीज को कैसे रिलेट कर देते हैं, जो कुछ दोस्त होते हैं मजाक ही करते हैं, हालांकि वो ठीक है इतना सीरियसली वो भी कुछ नहीं बोलते, वो बोलते हैं कोई एक टॉपिक आता है और वो डायरेक्टली नाम नहीं लेते कि कौन कह रहा है। हमारे एक दोस्त हैं, मास्टर की जगह क्या बोलते हैं, हमारे एक दोस्त हैं जो ये बोलते हैं कि एक टॉपिक सर्वे जब पढ़ाया जा रहा होता है तो बोल देते हैं कि हाईवे में पढ़ा दिया गया, जब हाईवे पढ़ाया जा रहा होता है तो बोल देते हैं कि सर्वे में पढ़ा दिया गया है। तो इसीलिए मैं पहले ही यहाँ पर टाइटल जो है, नैनो क्यों नहीं बिकी, नैनो इसीलिए फेल हो गई क्योंकि उसकी मार्केटिंग ही गलत तरीके से कर दी गई। उसको ये बोल दिया गया कि ये इंडिया की चीपेस्ट कार है, ये बोलने के बजाय कि ये किफ़ायती कार है, इकोनॉमिकल कार है सबसे ज़्यादा। तो एक ही चीज़ थी, प्रोडक्ट वही था, लेकिन उसकी प्रेजेंटेशन गलत हो गई जिसकी वजह से गलत सेंस चला गया। तो इसी तरीके से अब मैं ये वर्ड नहीं बोलूंगा कि ये सर्वेइंग में भी पढ़ते हैं, अब मैं ये बोलूंगा कि अब मैं हाईवे के अंदर ये पढ़ा रहा हूं, सर्वे में फिर से पढ़ा दिया जाएगा आपको ये। तो जो ड्राइंग्स हैं या कुछ पोर्शन जो है, अब देखिए कुछ पोर्शन ऐसा है जो कभी कभार पूछ लिया जाता है। अब ये जो सिंबल्स आपको दिखाई दे रहे हैं, इन सिंबल्स को भी एनिमेट किया जा सकता है और तरीके से ड्रॉ करके दिखाया जा सकता है, लेकिन क्यों नहीं किया जा रहा? जस्ट बिकॉज कि जब एग्जाम में क्वेश्चन आता है ना तो ऐसा सही डायग्राम दिखता है आपको वहां पर, इसी वजह से एज इट इज जैसा सिंबल एग्जाम में पूछा जा सकता है सवाल में, उसकी जैसी इमेज आपको वहां पर एग्जाम में दी जाएगी वैसी की वैसी इमेज यहां पर आपको दिखाई जा रही है। सबसे पहले सिंपल कोई भी ड्राइंग आपको अगर दिया हुआ है, कोई भी प्लान आपको अगर दिया हुआ है, तो उसके अंदर एरो मेंशन्ड होगा, मतलब डायरेक्शन मेंशन करने के लिए, मेरिडियन मेंशन करने के लिए। मेरिडियन वर्ड यूज कर लेते हैं हम जब भी डायरेक्शन की बात आती है कि नॉर्थ साउथ मेरिडियन आपका आ गया, या true meridian, magnetic meridian. Magnetic meridian का अर्थ है कि जो मैग्नेटिक नीडल अपने आप को अलाइन कर लेती है मैग्नेटिक लाइंस के अलोंग, मतलब वो मैग्नेटिक डायरेक्शन बता रही है, मैग्नेटिक नॉर्थ साउथ की डायरेक्शन बता रही है। तो ये मेरिडियन का एरो कुछ इस प्रकार से दर्शाया जाता है। फिर उसके बाद अगर आपको ट्रैक बताना है, सिंगल ट्रैक, अब एक एक करके बस इन साइंस को देखते चले जाइएगा। एज सच अब साइन को याद करने का तरीका ये तो है नहीं कि रोज ड्रॉ करेंगे आप साइन फिर देखेंगे। देख लिया एक बार जब भी पढ़ रहे थे, एक बार देख लिया, नाम पढ़ लिया इनके, फिर दोबारा कभी रिवीजन किया फिर से देख लिया, और उनमें से भी वो वाले जो कंफ्यूजिंग हो सकते हैं, कंफ्यूजिंग कौन कौन से हो सकते हैं एक एक करके देखते हैं। अब आप ये देखिए, सबसे पहले ये सिंबल देख करके आपको क्या फीलिंग आ रही है। ये सिंबल आपको बता रहा है फीलिंग कुछ भी नहीं आ रही, इसमें फीलिंग कुछ भी नहीं आ रही। ये सिंगल ट्रैक के बारे में आपको बता रहा है। फिर उसके बाद डबल ट्रैक, अगर आपके पास टू लेन्स होंगी तो इस केस में ये डबल ट्रैक आपको बता दिया जाएगा। इसके अंदर यहां पर पहले के केस में क्या थी, एक दो, दो रोज हैं और उनके अंदर आगे रेक्टेंगल्स बने हुए हैं। इस केस में आपको तीन दिख जाएंगे, डबल ट्रैक के केस में थ्री दिख जाएंगे आपको। फिर उसके बाद पक्का रोड, पक्का रोड मतलब जो मेटल रोड होती है आपके पास, इसकी अगर हम बात करें तो दो सॉलिड लाइंस जो हैं वो चल रही हैं, दो सॉलिड लाइंस चल रही हैं। अगर दो डैश वाली लाइंस चल रही हैं तो इस केस में आप इसे कच्चा रोड बोलेंगे, मतलब ऐसा जिसके ऊपर पेवमेंट नहीं बिछाई गई है। पेवमेंट जैसे वर्ड हम यूज करते हैं, जैसे बचपन में रेल, ट्रेन, ये सब हमारे लिए एक ही होता था, लेकिन जैसे जैसे हम बड़े होते गए, जैसे जैसे हम इंजीनियरिंग के अंदर आए, हमें अंतर समझ में आया कि रेल किसको बोल रहे हैं। रेल वो आयन का या मेटल का वो पोर्शन है जिसके ऊपर आपकी गाड़ी चलती है, जो वैगन्स चलते हैं। ट्रेन बोलते हैं, कुछ भी सीरीज में होता है तो उसको ट्रेन बोल देते हैं। ट्रेन ऑफ लोड्स, लोड की ट्रेन, मतलब लोड्स बहुत सारे कनेक्टेड हैं आपस में। एक्चुअल मीनिंग इसका ये नहीं है कि वो ट्रेन ही है वो वाली जो ट्रैक्स पे चलती है। तो अब हम समझने लगे कि जो वैगन्स कनेक्टेड होते हैं लोकोमोटिव के पीछे, इंजन या लोकोमोटिव, उसके पीछे जो वैगन्स कनेक्टेड होते हैं उसको ट्रेन बोलते हैं। तो ट्रेन में डिफरेंस, रेल में डिफरेंस हम समझ गए। इसी तरीके से हाईवे पूरा कॉम्बिनेशन है, हाईवे के अंदर सब कुछ आ जाएगा, जो भी आपको, अगर आप रोड पे जाकर के खड़े होते हैं कुछ भी दिख रहा है, सब कुछ हाईवे के अंदर आ रहा है वहां पे।
अब हम समझने लग गए कि पेवमेंट अगर हम बोल रहे हैं तो पेवमेंट का मतलब वो हिस्सा जिसके ऊपर अब एक्चुअल में आपका व्हीकल मूव करता है, वो हिस्सा जो हम कंस्ट्रक्ट कर रहे होते हैं, चाहे वो बिटुमिन से हो चाहे वो कंक्रीट से हो, ये देखते हैं हम। अब पक्का रोड, कच्चा रोड आ गया। फिर उसके बाद अगर फुटपाथ मेंशन करनी है तो कच्चा रोड का मतलब ये था कि ऐसा रास्ता जिसके ऊपर पेवमेंट नहीं बिछा रखे आपने। फिर उसके बाद फुटपाथ को अगर मेंशन करना है तो सिंगल डैश वाली लाइन से उसे ड्रॉ कर देते हैं। Fencing post and rail fence, fencing का मतलब होता है जो आप, जैसे आपका प्लॉट होता है तो उसके चारों ओर अगर आपने तारबंदी कर दी, फेंसिंग कर दी, आपने उसको प्रोटेक्ट कर दिया है, तो इसी तरीके से fencing post and rail fence अगर आपको डिनोट करना है तो ये भी डैश वाली लाइन से डिनोट होगा। अब ये वाले डैश बड़े हैं, ये वाले छोटे हैं, इतना नहीं हो सकता। एग्जामिनर को खुद थोड़ा सा यहाँ पर कॉमन सेंस यूज करके ही क्वेश्चन पुटअप करना होगा कि भाई ऐसा तो देगा नहीं ना कि फेंसिंग पोस्ट जो है इनमें से कौन सा साइन है, एक ये वाले डैश दे दिए, एक ये वाले दे दिए, एक ये वाले दे दिए, तो फिर तो मतलब सीधी सी बात है कि एग्जामिनर क्या करवाना चाह रहा है आपसे कि खुद जो है आप अपने हाथ पे लिख दें कि भाई अब से एग्जाम नहीं दूंगा, यही चाहते हैं तो आप। नेक्स्ट टनल की अगर हम बात करें तो टनल चाहे वो रोड के ऊपर हो या फिर रेल के ऊपर हो, तो उस केस में टनल को इस तरीके से डिनोट किया जाएगा। ये ट्रैक शो हो रहा है और फिर यहां पर इस तरीके से एक टनल दिखा दी कि यहां पर एक टनल है। नेक्स्ट अगर हम देखें तो कैनाल्स एंड डिचेस, कैनाल का मतलब तो आप सब जानते हैं नहर, वो एक रास्ता पानी का जहां से हम सोर्स से, किसी डैम से, किसी रिवर से पानी लेकर के आ रहे होते हैं हमारे फर्दर फील्ड्स तक धीरे धीरे, तो वो कैनाल वो रास्ता हो गया। डिचेस की अगर हम बात करें तो डिच छोटा रास्ता हो गया कि हमारे खेत तक जो पानी लगता है, नहर से जो खेत तक पानी आता है, तो वो जो छोटा रास्ता होता है डिच जिसको हम बोल देते हैं, तो वो डिचेस जो है उनको कुछ इस प्रकार से शो करेंगे, दो लाइंस पास पास में, एक थोड़ी दूर। उसके बाद इन्हीं को अगर हम डैश शो कर दें, डैश वाली लाइन से इनको अगर हम रिप्रेजेंट कर दें तो एक्विडक्ट्स या फिर वाटर पाइप्स आ जाती हैं। एक्विडक्ट ऐसा रास्ता, पानी का कोई ट्रफ हो गया, कोई चैनल हो गया, छोटा चैनल हो गया जिसके थ्रू पानी फ्लो कर रहा है या फिर पाइप्स के थ्रू कर रहा है, तो ये बातें आ जाती हैं हमारी इन इन डायग्राम्स में। और फर्दर आगे देखते हैं, इनको देख देख के ही समझना है और कोई इनका इलाज नहीं है, और इन डायग्राम से ही दोस्ती करनी है। Modern diagram, three D animation कुछ मर्जी बना लीजिए, इनका कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि एग्जाम में तो ऐसा डायग्राम आएगा, तो सीखना तो हमें ये है। तो देखिए डैम की अगर हम बात करें तो डैम को कुछ इस तरीके से रिप्रेजेंट किया जाएगा, इस डायरेक्शन में ऐसे पानी आया और यहां पर एक बैरियर लगा दिया, रोक लिया हमने, तो इस साइन को इस तरीके से समझा जा सकता है कि यहां से वाटर आ रहा था, बैरियर बना दिया, रोक दिया गया इसको। फिर उसके बाद ऐसे बोलते हैं ना, कोई ज्यादा मतलब हवा में बातें कर रहा होता है तो आप उसको बोलते हैं कि पानी जो होता है वो हमेशा पुल के नीचे से बहता है, कभी कभार ऊपर से आ जाए तो बात अलग है, वरना पानी का उसका रूल यही है कि वो पुल के नीचे से ही बहेगा। मतलब ज्यादा हवा में बातें ना करें, थोड़ा सा लिमिट में ही रहें, जो जिस स्तर का आप हैं, जिस स्तर का आप काम कर रहे हैं उसी के लेवल में ही रह करके बात की जाए।
तो उसको आप रिलेट कर सकते हैं कि ये आपको यहाँ पर रोड बनाई हुई ब्रिज है, इसके नीचे से पानी बह रहा है यहाँ पर, तो ब्रिज आपने इसको डिनोट कर दिया। अब नेक्स्ट स्ट्रीम की बात करें अगर, तो स्ट्रीम कोई धारा बह रही है, पानी फ्लो कर रहा है, रिवर की कोई स्ट्रीम हो सकती है, तो उसको कुछ इस प्रकार से ऐसे शो कर दिया, स्ट्रीम बह रही है, डायरेक्शन दिखा दी। उसके पश्चात कोई आपके पास पॉन्ड है, पानी इकट्ठा हो रखा है, तो उसको आप इस तरीके से तीन लाइंस जो है आपने ऐसे ड्रॉ कर दी, पॉन्ड शो कर दिया इसको। एक तो ये अलग ही, ये कुछ मित्र हैं अलग ही माहौल बनाते रहते हैं। अगर मास्टर एनर्जी के साथ पढ़ा रहा है, आज बहुत एनर्जी लग रही है, क्या बात है, खुश हो रहा है तो खुश बहुत हो रहे है, आज क्या बात है। थोड़ा सा अगर मान लीजिए किसी दिन थोड़ी एनर्जी अगर लो हो गई, आज एनर्जी लो है, क्या हो गया सर शादी के बाद ऐसा, कहीं ना कहीं ये ये रिलेट कर देते हैं, ठीक है, घर वाले भी कर देते हैं कि हाँ भाई शादी के बाद फ़ोन कम हो रहे हैं तुम्हारे, ये कम हो रहा है, वो कम हो रहा है। फिर उसके बाद कहीं ना कहीं यहाँ रिलेशन आ जाते हैं कि एक अगर मास्टर ने कुछ छोटी सी कैलकुलेशन गड़बड़ कर दी, सर ऐसा ही होने लग जाता है आजकल, असर दिख रहा है। ऐसा कुछ नहीं है, नया सब्जेक्ट स्टार्ट हो रहा है, एक एनर्जी होनी चाहिए आप में और मुझमें। प्रोफेशनल वर्क जो है, हमारा काम जो है, आपका और मेरी जो जर्नी है, उसमें कहीं भी किसी भी चीज़ के कारण कोई भी अंतर नहीं आएगा पहले से। अगर अंतर आएगा तो वो और पॉजिटिव ही आएगा और इंक्रीमेंट वाला ही आएगा और बेहतर ही आएगा। पर यह है कि हाँ, मास्टर के मज़े ना लें तब तक बात कैसे बने। तो ठीक है, आप भी दोस्त हैं, मित्र हैं, जो बोलें वो सब स्वीकार। पॉन्ड हो गया। Falls and rapids, falls and rapids मतलब क्या होते हैं, जहां पर भी पानी बह रहा होता है, यूजुअली जब भी आपने कोई रिवर देखी होगी, आपने तभी देखी होगी जब आप कोई ब्रिज को, कोई पुल को क्रॉस कर रहे होंगे, तो वो आपने जब ब्रिज देखा होगा तो आपको वाटर एक लेवल पर ही जाता हुआ दिख रहा होगा, आपको बहुत ज्यादा वहां पर वेरिएशन नहीं दिखते होंगे लेवल के अंदर। लेकिन अगर बोल्डरी स्टेज के अंदर जाएं, बोल्डर्स जहां पर होते हैं, या फिर हिल के अंदर आप जाएं, हिल स्टेशन पे अगर आप देखेंगे जहां से रिवर्स निकल रही हैं, अगर उस जगह को आप ऑब्जर्व करते हैं तो वहां पे आपको देखने को मिलेगा कि ग्राउंड का स्लोप बहुत ज्यादा है। जब ग्राउंड का स्लोप बहुत ज्यादा है, आप कभी अगर गए हो, अगर कभी ऋषिकेश गए हो, राफ्टिंग की हो, या कोई भी ऐसी लोकेशन जहां पर आपने राफ्टिंग की हो, तो वहां पे आप देखेंगे कि ग्राउंड का स्लोप बहुत ज्यादा है। जब वाटर फ्लो करके आ रहा है इस डायरेक्शन से, तो उसको एक लेवल से दूसरे लेवल पे जाने के लिए यहां पर, यहां से वो यहां गिरेगा, फिर यहां से वो यहां गिरेगा, एंड सो ऑन। तो उनको बोल देते हैं कि वो रैपिड्स आ जाते हैं वहां पे, रैपिड्स एकदम रैपिड मिक्सिंग ऑफ वाटर हो रही है। या फिर एक लेवल से दूसरे लेवल के ऊपर हम खुद फॉल्स कंस्ट्रक्ट कर लेते हैं। रिवर्स के बाद अगर जैसे कैनाल्स जाती हैं, नहरें जो जाती हैं, उस नहर के अंदर वाटर की वेलोसिटी एब्रप्टली एकदम से ज्यादा ना हो जाए, एब्रप्टली मतलब एकदम से, एब्रप्टली इंक्रीज ना हो जाए, तो इसके लिए हम क्या कर देते हैं, उसके फॉल्स प्रोवाइड कर देते हैं, इस तरीके से गिरा देंगे, फिर कुछ कुछ डिस्टेंस पर ऐसे लेके जाएंगे पानी को, फिर फिर गिरा देंगे, तो एक्स्ट्रा एनर्जी जो वाटर की होती है उसे डिसिपेट करवा दिया जाता है। तो जहां पर भी फॉल्स आते हैं या रैपिड्स आते हैं, आप राफ्टिंग करने अगर कभी गए हो तो आपने देखा होगा उसमें वो बोलते हैं कि सर आपको रैपिड्स में जाना है या नहीं जाना है, मतलब रैपिड में जहां पानी एकदम इंटरमिक्स हो रहा होता है बहुत ज्यादा टर्बुलेंस के साथ, तो जिनको एडवेंचर एक्सपीरियंस करना होता है, कॉलेज का टाइम बहुत ज्यादा हाई ऑन एनर्जी होते हैं, तो कि हाँ भाई करना है हमें एक्सपीरियंस, वो जाएंगे। और जो ऐसे होते हैं कि घर वालों को साथ में लेके जाते हैं, तो घर वाले पहली बात तो मानते नहीं है राफ्टिंग के लिए, दूसरी बात फिर वो बोलते हैं कि ना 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 ऐसी जगह नहीं ले जाना, रैपिड वैपिड में नहीं, सीधे सीधे पानी में ले जाओ किश्ती की तरह और उतार दो किनारे पर सही सलामत। तो रैपिड्स या फॉल्स जो होते हैं उनको इस तरीके से डिनोट कर देते हैं कि ये स्ट्रीम आ रही है पानी की, यहां पर काफी ज्यादा मिक्सिंग हो रही है, कुछ इस प्रकार से दिखा दिया। उसके बाद अगर एम्बैंकमेंट है, एम्बैंकमेंट मतलब तटबंध जिसको बोल देते हैं, उसको अगर शो करना है रोड इन एम्बैंकमेंट, एम्बैंकमेंट के अंदर से रोड है तो ये रोड बना दी, और एम्बैंकमेंट की लाइंस रोड से टच करती हुई बाहर की तरफ जा रही हैं। रोड इन एम्बैंकमेंट से लेकर के और नेक्स्ट जो आपके पास रोड इन कटिंग है, इनके अंदर अंतर क्या है कि ये आपकी रोड आई, दोनों के इसमें रोड थी, यहां भी और यहां भी, डिफरेंस दोनों के अंदर क्या आ गया, लाइंस जो रोड इन एम्बैंकमेंट की थी उसमें लाइंस रोड को टच करती हुई जा रही थी, और इस वाले केस में आपकी लाइंस जो एम्बैंकमेंट की बाउंड्रीज हैं वहां से टच करती हुई दिख रही है। सो रोड कटिंग के अंदर है, कहीं से जैसे कोई हिल था उसको काट दिया, उसके थ्रू रोड अगर पास करवा रहे हैं तो रोड इन कटिंग आ गया। अगर रोड इन एम्बैंकमेंट कहीं पर कोई मिट्टी जमा की हुई है उसके ऊपर से अगर रोड जा रही है तो वो इस प्रकार से शो कर दी हमने यहां पर, तो road in cutting, road in embankment आ जाता है आपके पास। फिर आगे नेक्स्ट अगर हम देखते हैं तो आपके पास आता है, अगर ये बताया ना जाए आपको कि ये क्या है तो आपको सिर्फ और सिर्फ यही लगेगा कि कुछ चिड़िया हैं जो घर घर की बातें कर रही हैं एक साथ बैठ के, ठीक है, एंजॉयिंग देयर गाला टाइम, या फिर किटी पार्टी चल रही है उनकी। तो ये लग तो रहा है कि कुछ चिड़िया है जैसी, लेकिन अगर हम ऑथर की नज़र से देखें, अगर हम ऑथर की जो इमेजिनेशन है, उसकी क्रिएटिविटी है, उसको अगर हम देखें तो वो कहना क्या चाह रहा है, वो कहना चाह रहा है कि जी ये तो गार्डन है, ये क्या है, गार्डन है। तो इस तरीके से कुछ अगर वो शो करे तो मतलब गार्डन दिखाया है उसने। फिर उसके बाद ये कुछ ऐसे बार्स, जैसे आपके म्यूजिक सिस्टम्स के अंदर वो बार्स दिखती रहती हैं, ये आपको मार्शी ग्राउंड, दलदली जो एरिया होता है वो दिखाता है कि ये दलदल जैसा डिनोट किया गया है इस तरीके से कुछ बना करके। फिर उसके बाद ये जो छिपकलियां दिख रही है आपको, लिजर्ड जैसी अपीयरेंस आ रही है इनकी, so this is nothing but jungle, ठीक है, जंगल को दिखाया गया है। फिर से अगर ऑथर की नजर से देखें तो ये बड़े बड़े पेड़ दिखाए गए हैं, ना कि छिपकलियां।
तो ये क्या है, जंगल को रिप्रेजेंट कर रहे हैं यहाँ पर। उसके बाद नेक्स्ट, तो ये तो बहुत आसान है, जैसा आप एयरप्लेन में या फिर फ्लाइट में आप बैठ करके नीचे ग्राउंड को देखते हैं तो कुछ इस प्रकार का ही व्यू आपको देखने को मिलता है। तो इसे हम क्या बोलते हैं, कल्टीवेटेड लैंड बोलते हैं। फिर उसके बाद ऑथर की दृष्टि से फिर से इसको अगर देखा जाए कि ये क्या है, तो ये आपको इमेजिन करना पड़ेगा कि कहीं ना कहीं बगीचे, बागान हैं, फ्रूट्स दिखाए जा रहे हैं आपको अलग-अलग प्रकार के, तो ये ऑर्चर्ड शो किया जा रहा है। क्लियर? सो ये कुछ कुछ है जो आपको याद रहने चाहिए। उसके बाद अगर आप तारबंदी कर देते हैं, फेंसिंग कर देते हैं, तो फेंसिंग किसी भी प्रकार की जो आपके पास होती है उसे डैश लाइन से शो कर देते हैं। उसके बाद अगर आप बार्ब्ड वायर से, बार्ब्ड वायर कौन सी, वो जो कांटों वाली तार होती है ना, कभी भी आपने देखी होगी, किसी खेत किनारे देखी होगी, या फिर किसी ने अपनी पब्लिक प्रॉपर्टी, प्राइवेट प्रॉपर्टी को अगर एनक्लोज कर रखा है, किसी का कोई फार्म हाउस है वहां पे किया हुआ है, या बॉर्डर पे जो आपको तार दिखाई देते हैं वो कौन से तार होते हैं, जो कांटों वाले तार होते हैं, उनको बोलते हैं बार्ब्ड वायर। उनको क्या बोलते हैं, बार्ब्ड वायर। तो बार्ब्ड वायर से अगर आपने फेंसिंग कर रखी है, अगर आपने चारों ओर तारबंदी उससे कर रखी है बार्ब्ड कांटों वाली तार से, तो उसको इस प्रकार से दिखा दिया जाता है, बीच बीच में ऐसे क्रॉस या फिर वो जो कांटे हैं वो शो कर दिए जाते हैं। फिर उसके बाद अगर स्मूथ वायर है, एकदम स्टील की एल्यूमिनियम की स्मूथ वायर अगर आपने यूज किए हैं तो इनके बीच में ऐसे सर्कल से शो कर दिया जाता है। नेक्स्ट आगे अगर हम देखें, ये जो जिगजैग फॉर्म के अंदर आपको दिखाई दे रहा है, ये जिगजैग फॉर्म के अंदर रेल की जो फेंस है उसको दिखाया जा रहा है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो हेज फेंस, पहली चीज तो ये बता दीजिए कि हेज क्या होता है, व्हाट इज हेज। ये कुछ अलग सा है, नया सा है, जितना नाम नया लग रहा है उतनी चीज पुरानी है, जितना नाम नया लग रहा है उतनी ही चीज पुरानी है। ऐप में वीडियो जितनी मर्जी बार, आपकी जितनी हिम्मत है उतनी बार देख सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि एक बार ही देख पाएंगे। यूकेपीएससी में नहीं है ये, मत पढ़ो। क्या चाहते हैं आप? आपको अगर एग्जाम्स देने हैं तो सभी के लिए हेल्पफुल है, कहीं भी किसी में भी पूछे जा सकते हैं, उसी के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ाया जा रहा है। मुझे भी पता है कि एकदम ऐसे कोई आपके जो डोपामिन एंडोर्फिन जो है वो हाई लेवल पे नहीं चले जाते हैं जब भी Civil Engineering का नाम आ जाता है कि वाह मजा आ गया आज तो ये सब्जेक्ट पढ़ के या ये सब्जेक्ट देख के। हाँ आप अच्छे हैं, अगर पढ़ाई के अंदर इंटरेस्ट है तो वैसे आपको एक गुड फील तो आएगा, लेकिन ऐसा नहीं है कि कभी भी बोर हो रहे हैं बैठे हैं तो क्या करें, चलो Civil Engineering पढ़ लेते हैं। तो आप जो पढ़ रहे हैं वो एक पर्पज के लिए ही पढ़ रहे हैं और ये बात मुझे अच्छे से ज्ञात है। इसीलिए जो भी चीजें आपके लिए प्राइम इंपॉर्टेंस की हैं, जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपको पता होनी ही चाहिए, वही यहाँ पर पढ़ाई जाती हैं। तो ऐसा तो कुछ है नहीं कि हाँ कुछ नहीं है करने को तो चलो इंजीनियरिंग पढ़ लेते हैं, इंजीनियरिंग कर लेते हैं। हमारे लिए इंपॉर्टेंट है इसीलिए पढ़ रहे हैं। तो कुछ भी ऐसा यहाँ पर नहीं पढ़ाया जा रहा जो कि काम नहीं आएगा।
शीशे वाली फेंसिंग स्प्रिंग है सर, ये स्प्रिंग नहीं है दोस्त, ये ये दिखाया जा रहा है कि जो आपने देखा होगा जैसे पार्क होते हैं, ठीक है, पार्क में आप जाते होंगे अक्सर घूमने कहीं ना कहीं तो अपने मित्रों के साथ, तो पार्क जो होते हैं पार्क के अराउंड एक पोर्शन पार्क का बना दिया, फिर बीच में कोई पेवमेंट बना रखी है कि पैदल चलने के लिए जिसके बीच में, फिर उस तरफ दूसरा पोर्शन, तो वो जो पार्क के चारों अराउंड अराउंड पौधों से वेजिटेशन से एक बाउंड्री सी क्रिएट कर दी जाती है, उसको हेज फेंसिंग बोल सकते हैं। श्रब्स हो सकते हैं, कोई ना कोई इस तरीके से झाड़ियां हो सकती हैं जिनसे कि एक बाउंड्री क्रिएट करने की कोशिश की गई है, वेजिटेशन से एक बाउंड्री क्रिएट करने की कोशिश की गई है, इसको हेज फेंस बोलते हैं, हेज फेंसिंग बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट बात आती है स्टोन फेंसिंग। पत्थर से अगर कहीं फेंसिंग की गई है तो स्टोन फेंसिंग को इस तरीके से स्टोन्स रख करके, ये ऑथर क्या दिखाना चाह रहा है, ऑथर यहां पर दिखाना चाह रहा है कि ये झाड़ियां हैं, हेज फेंसिंग की हुई है। पार्क्स के अराउंड भी देखने को मिलेगी आपको, आप अपने घर पे कोई बगीचा या गार्डन कुछ भी बनाते हैं उसके अराउंड भी आप इस तरीके से बना सकते हैं उसको। क्लियर। नेक्स्ट बात करते हैं, पुराना हो गया है जमाना लेकिन फिर भी टेलीफोन अगर शो करना है तो टी से इस तरीके से लाइन शो की जाएगी। उसके बाद फिर से एक डैश लाइन आ जाती है जो कि रिप्रेजेंट करेगी पावर लाइन। पावर लाइन बिजली वाला, इलेक्ट्रिसिटी वाली लाइन जो है वो शो हो रही है यहाँ पर। अगर एक सॉलिड लाइन सिंगल बनाई जाती है मतलब दीवार दिखा रहे हैं, वॉल को यहाँ पर रिप्रेजेंट किया जा रहा है। अगर बात करें gate की कि gate को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, तो gate को रिप्रेजेंट किया जाता है इस तरीके से कुछ यहाँ पर, ये इधर से दीवार आ रही थी, इधर से आ रही थी, बीच में हमने इस तरीके से ये gate शो कर दिया, तो ये आपके पास gate. एक और तरीका भी है gate को शो करने का, इस तरीके से लाइंस और उसके अंदर gate बना रहे हैं बेसिकली यहाँ पर एक। Then next हमारे पास आता है कि अगर वॉल और gate दोनों बना रहे हैं, ये एक लाइन इस तरफ से इस तरफ से आगे कंटिन्यू कर दी कि यहां से भी वॉल आ रही थी, यहां से भी, बीच में आपने ये gate दर्शा रखा है। उसके बाद बिल्डिंग को अगर कंस्ट्रक्ट करना है, बिल्डिंग के लिए ऑब्वियसली जो स्केल हम लेते हैं वो लार्ज स्केल लेते हैं, तो बिल्डिंग को अगर शो करना है तो कुछ इस प्रकार से ये बिल्डिंग दिखाने की कोशिश की जा रही है, एक बिल्डिंग बनाने की कोशिश की है ऑथर ने यहाँ पर। उसके बाद अगर कच्चा बिल्डिंग बनाना है, कच्चा मतलब टेम्परेरी स्ट्रक्चर जो हम बनाते हैं, जैसे कोई बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट कर रहे थे तो उस बिल्डिंग को कंस्ट्रक्ट करते हुए हमें कुछ रॉ मटेरियल को स्टोर करना पड़ेगा। अब साइट अगर ऐसी है जहां कोई स्टोरेज की फैसिलिटी नहीं है तो एक टेम्परेरी स्ट्रक्चर बनाएंगे जिसके अंदर हम मटेरियल को स्टोर कर पाएं, सीमेंट को स्टोर कर पाएं, या फिर जो वर्कर्स वहां पर काम कर रहे हैं फॉर द टाइम बीइंग उनके लिए कोई स्ट्रक्चर बना पाएं, तो वो यहां पर बना देंगे। तो कच्चा बिल्डिंग को डैश से शो किया जाता है। हट्स को, अब ये हट जो आपको दिख रही है ये टॉप व्यू से एक हट बनाई हुई है, ये इमेजिन कर सकते हैं आप। फिर उसके बाद अगर टेम्पल की बात करें तो इस तरीके से कुछ टेम्पल जो है वो आपको शो होगा, यहाँ पर त्रिशूल बनाया हुआ है।
फिर चर्च शो किया गया हुआ आपको, मॉस्क शेप जो है वो आपको यहाँ पर दिख रही है कि अगर मॉस्क को रिप्रेजेंट करना हो। फिर उसके बाद बेंचमार्क के लिए हम बी डॉट एम बेंचमार्क, बीच में ये डॉट आपने शो कर दिया कि बेंचमार्क को यहाँ पे हमने दिखाया है। ओपन वेल, कुआँ अगर है ओपन वाला तो उसको ऐसे एक सॉलिड लाइन बाहर अंदर डैश वाली लाइन जो है वो दिखाएँगे। फिर उसके बाद ट्यूबवेल को बेटर होता ये हैंडपंप होता, लेकिन एज इट इज लिखा यही हुआ है टेक्स्ट के अंदर कि ये ट्यूबवेल को इस तरीके से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, हैंडपंप या ट्यूबवेल। फुटपाथ, ये डैश लाइन ऑलरेडी डिस्कस कर चुके। Metalled road, metalled road, unmetalled road कौन सी, जिसके ऊपर हम मेटल किसको बोलते हैं, जो एग्रीगेट होता है, जो स्टोन का एक टूटा हुआ हिस्सा है उसको बोल रहे हैं कि अगर वो यूज किया गया है रोड के अंदर तो वो मेटल्ड वाली रोड है। तो मेटल या मेटल्ड रोड जो है उसको solid line, double solid line से, तो थोड़ी देर पहले भी हमने देखा था जो पक्का रोड था वो लिखा हुआ था, तो मेटल्ड रोड ये, अगर डैश वाली लाइंस तो वो अनमेटल्ड या फिर कच्ची सड़क जो होती है वो आपके पास यहाँ पर आ जाता है। अब इनमें से अगर कोई और सिंबल आपको नहीं दिख रहा है, कुछ और है नहीं एड ऑन्स, तो मेनली इतने ही डिस्क्राइब किए गए हैं, ठीक है। फेंसिंग एंड पावर लाइन में कैसे डिफरेंस करें, यही तो मैं आपको बोल रहा था दोस्त कि उसके अंदर मेंशन होना चाहिए, अलग अलग कलर से मेंशन होना चाहिए। अब अलग अलग कलर से आपको एग्जाम में चांसेस कम है कि कम शो हो। जैसे फेंसिंग की अगर हम बात करें तो फेंसिंग इसके अंदर पावर वाले पे चलते हैं पहले। पावर लाइन जो है वो ब्लैक कलर से यहाँ पर शो हुई है, पावर लाइन ब्लैक कलर से। बार्ब्ड वायर ये चलो अलग है। फेंस ऑफ एनी काइंड ये भी ब्लैक कलर से, तो ये भी ब्लैक है, ये भी ब्लैक है। अब एग्जामिनर को यहाँ पर थोड़ी सी समझ दिखानी होगी कि मैं ऐसा सवाल ना पूछूँ जो आपस में कंफ्यूजिंग हो जाए, बाकी डिफरेंट जो है वो पूछे जाने के चांसेस बन जाते हैं। तो ये आपके सर्वेइंग के अंदर भी काम आएँगे, हाईवे के अंदर भी काम आएँगे। अभी हाईवे के हिसाब से पढ़ा दिए गए हैं, जब सर्वे पढ़ाया जाएगा तो सर्वे के हिसाब से फिर से ये बता दिया जाएगा आपको। तो ये ड्राइंग्स में काम आते हैं, चाहे वो हाईवे के पॉइंट ऑफ व्यू से हो या फिर वो सर्वे के पॉइंट ऑफ व्यू से हो। ठीक है, चलो आगे बढ़े। अगर हम ये बातें हो गई, बेसिक सा कुछ ऐसा जो कि आपको जैसे जैसे आप रिवाइज करेंगे डेली एक आध बार आपको देख लेना है। ये शुरू में इसीलिए बताया गया कि जैसे जैसे पढ़ें एक आध बार इस पर नजर डाल लें ताकि इतना हेडेक ना हो कि फ्यूचर में एक बार से इतने सारे सिंबल कैसे याद करें। बात आ जाती है दोस्तों हाईवे के जियोमेट्रिक डिजाइन की। हाईवे के जियोमेट्रिक डिजाइन के अंदर क्या-क्या चीजें हमें ध्यान देनी होती हैं। अगर ये अंग्रेजी की बातें छोड़ दें, साधारण कॉमन सेंस से अगर हम बात करें कि एज एन इंजीनियर एक हाईवे कंस्ट्रक्ट करने के अंदर हमारा क्या रोल हो सकता है। हाईवे कंस्ट्रक्ट करना अगर किसी वर्कर को भी बता दिया जाता है, जैसे मान लीजिए जो ऐसा इंसान जो पहले से रोड कंस्ट्रक्शन में कुछ सालों से काम कर रहा है, कोई मजदूर कह लीजिए, कोई भी वर्कर कह लीजिए, वो काम कर रहा है बहुत सालों से, उसे पता है कौन-कौन से मटेरियल यूज करके पेवमेंट बनानी है, रोड जो है वो बनानी है, उसमें और हम में अंतर क्या है। ठीक है, भले ही बोलने को सिविल इंजीनियर्स को एक प्यारी सी उपाधि दे दे दी जाती है। हमारे दोस्त हमें प्यार से क्या बोल देते हैं चलते फिरते, मिस्त्री बोल देते हैं। तो वो मिस्त्री बोल देते हैं, लेकिन उन्हें नहीं पता कि हमारी एक्चुअल वैल्यू क्या है, हमारा रोल क्या है। हमारा काम ये नहीं है, जैसे अगर मान लीजिए आप घर बना रहे हैं, आपने घर बनाया, एकदम टॉप क्लास घर बना लिया, अब उसके अंदर अगर छोटी मोटी दिक्कत भी आ गई ना, तो लोग आके क्या बोलेंगे, तुम्हें तो इंजीनियरिंग आती है, तुम तो इंजीनियरिंग पढ़ रहे हो, पढ़ा रहे हो, तुम्हारे साथ ये दिक्कत थोड़ी ना होनी चाहिए थी। तो भाई हम टेक्निकल एस्पेक्ट्स के अंदर हैं, हम डिजाइन वाले पॉइंट ऑफ व्यू से हैं, हम इंटेलेक्चुअल चीज़ों के अंदर हैं, हम लेबरर वाली चीज़ों के अंदर नहीं कॉन्ट्रीब्यूट कर रहे हैं। डिफरेंस है, क्लास है, क्लास का डिफरेंस है वहां पे। तो वही चीज़ हमें यहाँ पर समझनी होगी कि ऐसा नहीं है कि हम एक्चुअल में हम कोई कंस्ट्रक्शन ही कर रहे हैं, हम बता रहे हैं, हम डिजाइन कर रहे हैं चीज़ें, हम बहुत ही ब्रॉड वाले एस्पेक्ट्स जो हैं वो सोच रहे हैं। अब एक ऑर्डिनरी वर्कर तो उस मटेरियल को सिर्फ वहां पर ले ऑफ कर रहा है, लगा रहा है वो वहां पर उसको, लेकिन हम क्या कर रहे हैं, हम उसके ब्रॉड एस्पेक्ट्स देख रहे हैं कि जब आप हाईवे पर चलेंगे तो क्या आपकी ड्राइव स्मूथ है उस हाईवे के ऊपर, ये भी इंश्योर करवाना है। क्या हम ये कह रहे हैं कि आपका रोड के साथ जब भी आप रोड पे चल रहे हैं तो ऐसा तो नहीं हो रहा कि कहीं पे अगर बारिश आ गई तो आपका प्रॉपर ट्रैक्शन ही नहीं मिल रहा है आपको रोड के ऊपर, आपके व्हील्स जो हैं उस रोड के ऊपर प्रॉपर तरीके से वर्क ही नहीं कर पा रहे हैं, स्लिप हो रहे हैं वहीं पर। तो वो ऐसी रोड तो हम नहीं चाहेंगे ना। अब ऐसी रोड भले ही एकदम स्मूथ हो, आप 100 की स्पीड पे इजीली जा रहे हो, लेकिन अगर कभी ब्रेक्स अप्लाई करने पड़ जाएं आपको और आपके व्हीकल के ऊपर आप पर आपका कंट्रोल ही लूज हो जाए। इमेजिन कर लीजिए एक सिचुएशन, बहुत तेज बारिश हो रही है, आप 100 की स्पीड पे जा रहे हैं और ब्रेक्स अगर अप्लाई करेंगे, बाइक पे आप जा रहे हैं, तो बहुत डर लगेगा उस, उस रोड के ऊपर जाने में कि यार गिर गए ना, मतलब ऐसा अनकंट्रोल्ड सिचुएशन हो जाएगी कि बच पाना ही मुश्किल हो जाएगा हमारा। तो वो सब एस्पेक्ट्स कौन सोचेगा? वो एक वर्कर थोड़े ना सोच पाएगा कि हाँ जी कल को क्या होगा ऐसा अगर मैं कर देता हूँ तो। तो वो एक इंजीनियर ही सोच पाएगा, वो हम ही सोच पाएंगे। वो एस्पेक्ट कौन सोचेगा कि भले ही हमने रोड जो है वो ऐसी बना दी है कि जिसके ऊपर आप 120 किलोमीटर पर आवर तक जा सकते हैं, लेकिन अगर आप आपके सामने एकदम से कोई टर्न ऐसा आ गया जिस टर्न को लेते वक्त आपकी गाड़ी ही आउट ऑफ कंट्रोल हो जाए, इस टर्न पर ही आपको जो आजकल बोलते हैं ना बॉडी रोल फील होना, जो व्हीकल होता है उसमें बॉडी रोल बहुत ज्यादा है। बॉडी रोल का मतलब कि कोई भी टर्न पे लिया तो ऐसे लगा कि मतलब इस तरीके की तरफ टिल्ट हो रही है, पलट ना जाए, ओवर टर्न ना हो जाए, टॉपल ना हो जाए, जैसे कई बार यूपी में हो जाते हैं, पुलिस की वैन्स वैन्स होती हैं, कई बार अगर ऐसी ज़्यादा तेज़ स्पीड पे जा रही हैं, कोई अर्जेंट सिचुएशन, इमरजेंसी सिचुएशन, तो उसमें पलट जाती हैं गाड़ियाँ। तो यहाँ पे क्या हो गया, इस सिचुएशन में हमें ही तो ध्यान रखना होगा कि प्रॉपर इंजीनियरिंग की जाए जिससे कर्व्स के ऊपर व्हीकल प्रॉपरली मूव कर पाए, ना तो वो स्किड करे, इस तरह खिसता हुआ जाए, ना वो पल, पलट जाए। तो ये भी हमें ही ध्यान रखना होगा। और हमें क्या ध्यान रखना होगा कि जब भी आप कर्व पे जा रहे हैं, आप कर्व के ऊपर जा रहे हैं, कौन से वाले कर्व पे, वर्टिकल पे। ये तो हॉरिजॉन्टल कर्व हो गया। हॉरिजॉन्टल कर्व मतलब लेफ्ट टर्न लेना है, राइट टर्न लेना है, तो ये कौन से कर्व्स हो गए, ये हॉरिजॉन्टल कर्व्स हो गए। अगर आप वर्टिकल कर्व पे जा रहे हैं, वर्टिकल कर्व का मतलब जैसे इस तरीके से कुछ चढ़ाई पर जा रहे हैं आप ऐसे, तो अब इस बात का ध्यान कौन रखेगा? बढ़िया रोड बना देने से कुछ नहीं होगा, एक पेवमेंट बिछा देने से कुछ नहीं होगा, जब तक एक इंजीनियर इस चीज को इंश्योर नहीं करवाएगा कि अगर आप 100 की स्पीड पे जा रहे थे तो इस बात की क्या गारंटी है कि इस तरफ से भी एक व्हीकल आ रहा था, वो आपको दिखा या नहीं दिखा? ये कौन इंश्योर करवाएगा? इस तरफ से भी व्हीकल आ रहा था, वो दिखा नहीं दिखा, पता लगे ये दोनों एक दूसरे को तब देख रहे हैं जब वो बहुत नजदीक आ गए, ये दोनों बहुत नजदीक आ गए। और ऐसा रोड था जो डिवाइडेड नहीं था, डिवाइडेड हाईवे का मतलब बीच में मीडियन नहीं था, ऐसा रोड जो डिवाइडेड नहीं था, बीच में मीडियन नहीं था, डिवाइडर नहीं था, दो टू लेन था, तो दोनों व्हीकल्स यूज कर पा रहे हैं, दोनों लेन्स को ऐसे इंटरचेंज कर पा रहे हैं, ऐसे वाली सिचुएशन थी। तो ये व्हीकल और ये व्हीकल में कोलिजन की पॉसिबिलिटी बहुत ज्यादा इंक्रीज हो जाएगी, कोलिजन हो सकता है इनके बीच में। तो वो इंश्योर कौन करवाएगा कि जब ये रोड कंस्ट्रक्ट की जा रही थी तो इसको, इस कर्व को ऐसा ना बना करके इस कर्व को कुछ इस प्रकार से बना दिया जाता जिससे कि यहां पर व्हीकल जो होता उसे एक सफिशिएंट डिस्टेंस मिलता, वो दिख जाता पहले से ही कि सामने से भी कुछ आ रहा है। सिमिलरली अगर आप टर्न पे थे तो हम हमेशा एक ऐसा डिस्टेंस तो मेंटेन करके चलेंगे ना कि सामने से आने वाला व्हीकल हमें दिख जाए, जिससे कि हम उसके साथ कोलिजन अवॉइड कर पाए। जब रोड पे हम जा रहे हैं तो जो भी टर्न्स आते हैं तो टर्न्स के ऊपर दिमाग में एक फैक्टर तो रहता ही है कि यार जब मैं इधर से टर्न ले रहा हूं तो ऐसा ना हो जाए कि सामने वाला व्हीकल जो है वो टर्न लेता लेता मेरे ऊपर ही आ जाए। ऐसा होता है ना, हम रोड पे जा रहे होते हैं, टर्न पे आ रहे होते हैं, तो हमें ऐसे लगता है कि मैं इधर से ऐसे टर्न ले रहा हूं, सामने वाला व्हीकल मेरे ऊपर ना आ जाए। तो इसके लिए हमारी टेंडेंसी रहती है कि हम इससे थोड़ा और दूर चलें, रोड के बिल्कुल और लेफ्ट में सटा के अपनी गाड़ी को चलाएं। तो अब वो जो मार्जिन है कि हम रोड से नीचे ना उतर जाएं, वो भी तो एक्स्ट्रा प्रोवाइड करना पड़ेगा। इसीलिए कर्व्स के ऊपर एक्स्ट्रा वाइडनिंग दे दी जाती है कि वो मार्जिन इंश्योर हो जाए जिससे कि सामने वाले व्हीकल से हमारा कोलिजन ना हो। एक्चुअल में भले हो ना, लेकिन साइकोलॉजी है ना, सोच रहे हैं ना, तो वो साइकोलॉजिकल वाइडनिंग दी जाती है। साथ ही साथ में एक व्हीकल की भी मैकेनिकल वाइडनिंग होती है, वो भी प्रोवाइड की जाती है। जब भी हम कर्व के ऊपर होते हैं तो एक सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगती है। नाइन्थ क्लास से पढ़ना शुरू कर देते हैं हम सेंट्रीफ्यूगल फोर्स क्या होता है वो उसके अंदर कि अगर आप किसी कर्व पे जा रहे हैं तो आउटवर्ड डायरेक्शन में फोर्स लगती है, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, जिसे M V square upon R से डिनोट करते हैं। तो ये होती है वो फोर्स जो कि टॉपल करवा देगी, पलटवा देगी आपके व्हीकल को, या तो पलटवा देगी या फिर स्किड करवा देगी। जैसे इस तरीके से व्हीकल जा रहा था तो इस डायरेक्शन में ऐसे स्किड करता हुआ चला जाएगा, ऐसे जा रहा था वो ऐसे स्किड करता हुआ चला जाएगा। तो उसके लिए कौन ध्यान रखेगा? कोई मिस्त्री ध्यान रखेगा या एक इंजीनियर ध्यान रखेगा? वो हम ध्यान रखेंगे। इसके अलावा और बहुत सारे फैक्टर्स हैं कि आप रोड पे जा रहे थे, अब आप अपने कोई मित्र को बोल दीजिए, नॉन इंजीनियर मित्र जो भी है, मजाक उड़ाना, मजाक किसका उड़ाया जाता है? मजाक उसी का तो उड़ाया जाता है जिसमें कोई बात हो, उसी का तो उड़ाया जाता है कि जिसमें वो बात एक्सपेक्टेड थी लेकिन है नहीं, तो उसी के ऊपर, उसी के ऊपर तो जोक बनता है। जोक क्या है? जो एक्सपेक्टेड नहीं है।
और जो होना चाहिए था, मतलब जो अभी है नहीं और जो होना चाहिए था, उनके बीच का डिफरेंस जो है उसी के ऊपर तो मजाक बनाया जाता है कि भाई इंजीनियर जो है एक पत्थर उठा करके फेंक दो तो किसी न किसी इंजीनियर के ही लगेगा। बोलने को बोल देते हैं, लेकिन वो पत्थर जो है इंजीनियर से कम, बाकी जो चांस, बाकी लोग जो हैं उन पे लगने के चांसेस ज़्यादा हैं, इंजीनियर के कम हैं, नॉन इंजीनियर्स के ज़्यादा हैं। लेकिन इंजीनियर नाम हाईलाइट क्यों हो जाता है? क्योंकि कुछ बात है, कुछ तो है। लोग, दुनिया चल किसकी वजह से रही है? इंजीनियर की वजह से ही चल रही है। अगर भगवान को, भगवान वाला एस्पेक्ट उस लेवल पे ना जाएं और इंसानों वाले लेवल पे जाएं तो इस दुनिया को चला कौन रहा है? इंजीनियर ही चला रहे हैं। वो बात अलग है इंजीनियर के बाद इंजीनियर्स के ऊपर उनके सीनियर और बाद में नेता आ जाते हैं, लेकिन एक्चुअल वर्किंग की बात करें, फंक्शनैलिटीज़ की बात करें तो इंजीनियरिंग ही है सब कुछ। चाहे आप जिस रोड पे आप चल रहे हैं वो हो, the clean water that you drink, the structure that you are living in या फिर वर्किंग इन, तो वो सब कौन कर रहा है? इंजीनियर्स कर रहे हैं। जो टेक्नोलॉजीज जिसके थ्रू आप और मैं कनेक्टेड हैं, कौन कर रहा है? इंजीनियर कर रहा है। तो सब कुछ कर ही वो रहा है, इसीलिए कहीं ना कहीं एक्सपेक्टेड है कि उसी पे मजाक बन जाए। तो मिस्त्री में और हम में बहुत सारे अंतर हैं। अगर हम इस एक सब्जेक्ट का भी एग्जाम्पल ले लें तो बहुत सारे दिख जाएंगे। आप रोड पे जब जा रहे होते हैं, अब जब आपका दोस्त बोलेगा अगली बार जो भी आपका कि हाँ भाई इंजीनियर हो, इंजीनियर हो, हाँ भाई इंजीनियर, तो उसको बोलो कि भाई तुम रोड पे जा रहे होते हो, एकदम से अगर तुम ब्रेक अप्लाई कर देते हो तो अगर तुम्हारी गाड़ी फिसल जाए तो उस चीज़ का ध्यान कौन रखेगा? ब्रेक्स अप्लाई ही ना हो तो, जैसे स्नो वाले केसेस में हो जाता है ना, आप स्नो पे जाते हैं, कोई हिल स्टेशन पे चले गए, वहां पे अगर व्हीकल चले गए तो ट्रैक्शन लेने में मुश्किल होती है वहां पे। वैसा अगर ऑर्डिनरी रोड पे हो जाए तो आपकी गाड़ी एकदम से खराब हो गई, नॉर्मल किसी हाईवे पे जा रहे थे, एकदम से खराब हो गई और अब आपको रोकना है उसको, लेकिन उसका प्रोविजन ही नहीं रखा गया, उसका कोई मार्जिन ही नहीं रखा गया कि एक बहुत ही बिजी हाईवे के ऊपर आपकी गाड़ी खराब हो चुकी है, अब उस गाड़ी को आप कहाँ पार्क करें, उसके लिए भी तो कोई प्रोविजन होना चाहिए रोड के ऊपर। तो जब किसी दोस्त की गाड़ी खराब हो और वो रोड के साइड में वो जो शोल्डर होते हैं वहां पे या उससे बियॉन्ड जाकर के अगर वो रोक रहा है, तब आप उससे पूछना कि ये भाई ये इंजीनियर ने ही दिया है, वर्कर होता, लेबरर होता सिर्फ अगर, तो वो उतनी ही रोड बनाता, उसके आसपास ये जगह ही क्यों छोड़ता। फेंसिंग जो की गई, अगर एक्सीडेंट्स के चांसेस में व्हीकल जो है वो मान लीजिए एलिवेटेड रोड थी, ग्राउंड से उठी हुई थी, उस केस में फेंसिंग की हुई है, व्हीकल टॉपल करके वो नीचे ना गिर जाए, किसने प्रोवाइड करवाई। अगर किसी आप जंगल वाले एरिया से जा रहे हैं, वाइल्ड लाइफ वाले एरिया से जा रहे हैं, तो एकदम से भाग करके कोई एनिमल रोड के ऊपर ना आ जाए, उसके लिए प्रोटेक्शन के मार्जिन किसने इंश्योर किए? इंजीनियर ने इंश्योर किए। रात को जब आप ट्रैवल कर रहे हैं हाईवे के ऊपर तो बहुत हाई फ्लैश जो है आंखों में गिरता है, जो हाई बीम पे सामने से आने वाले व्हीकल हैं वो हमारे विजन को ऑब्स्ट्रक्ट कर देते हैं, एकदम से अंधेरा आ जाता है आंखों के आगे। तो अब वो मीडियन का मार्जिन, दोनों रोड्स के जो लेन थे, एक तरफ जाने वाला एक तरफ आने वाला, उनके बीच में लेवल किसने क्रिएट किया, उनके बीच में मीडियन या फिर डिवाइडर जो है वो किसने बनाया, किसने उसके ऊपर वो बैरियर्स लगाए, चाहे वो वेजिटेबल्स, चाहे वो वेजिटेशन के फॉर्म के अंदर हो, चाहे वो बोर्ड्स के फॉर्म में हो, स्टोन के फॉर्म में हो, किसी भी फॉर्म के अंदर वो बैरियर्स किसने लगाए जिससे सामने से आने वाली लाइट्स जो है हमारे आंखों में ना गिरे।
किसने किया? इंजीनियर ने किया। तो ये बहुत सारे एग्जांपल्स आ जाते हैं जिससे कि एक डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। एक छोटी सी चीज़, छोटे से सब्जेक्ट की अगर मैं बात करूं तो उससे भी कि हमारा रोल क्या आ जाता है इस ज्योमेट्रिक डिज़ाइन के अंदर। तो ज्योमेट्रिक डिज़ाइन ऑफ हाईवे के अंदर हमारा ये फोकस रहेगा कि जो भी व्हीकल रोड के ऊपर चल रहा है उसकी सेफ्टी इंश्योर की जा सके, उसका कंफर्ट इंश्योर किया जा सके। व्हीकल्स भी अगर आप देखते होंगे तो व्हीकल्स में भी आपको प्रॉपर स्पेसिफिकेशन मिलते हैं कि अगर आप गाड़ी लेने जाएंगे तो फोर मीटर एसयूवीज अगर आप लेते हैं तो जनरली फोर मीटर से बड़ी ही होती हैं। कॉम्पैक्ट एसयूवीज आ गई हैं जो चार मीटर से कम होती हैं, तो उनके ऊपर टैक्सेशन कम होता है, इसीलिए वो चार मीटर से कम रखने की कोशिश करते हैं। लेकिन थोड़ा और अगर अपर सेगमेंट में जाते हैं तो एसयूवीज जो हैं या जो लार्जर सेगमेंट की एसयूवीज हैं चार मीटर से बड़ी होती हैं। लेकिन चार मीटर से भी बड़ी में ऐसा नहीं है कि जितनी मर्जी लेंथ कर दो, स्पेसिफिकेशंस हैं आईआरसी के, इंडियन जो हमारा स्टैंडर्ड है रोड्स के स्पेसिफिक का, तो वो आपको बताता है कि भाई इससे ज़्यादा लेंथ नहीं होनी चाहिए, इससे ज़्यादा व्हीकल की विड्थ नहीं होनी चाहिए, इससे ज़्यादा हाइट नहीं होनी चाहिए, ताकि एक सिस्टम मेंटेन्ड रहे हमारे डिजाइनिंग का और रोड यूजर का। आपने रोड बहुत अच्छी बना दी, लेकिन उस रोड के ऊपर आप अक्सर ऐसा देखते होंगे ना कि आपने हाईवे बनाया, आपने हाईवे बनाया, हाईवे एकदम परफेक्ट तरीके से डिजाइन कर लिया। अब कोई अगर ट्रक लेकर के आ रहा है ओवरलोड करके, तो मैक्सिमम लोड जो परमिट करता है आईआरसी, जो मैक्सिमम लीगल लोड है, उससे ज्यादा अगर कोई लोड करके चलेगा फिर तो हमारे हाथ में नहीं है ना। फिर तो अब मान लीजिए उसके अंदर चाहे एक्सीडेंट होता है या कुछ भी डैमेज होता है, उसकी वजह से एक्सीडेंट होता है, तो उसके लिए तो हम लायबल नहीं है, उसके लिए हम क्वेश्चनेबल नहीं है। तो जो भी एक पैरामीटर सेट किया जाता है कि जो रोड का यूजर है, जो व्हीकल है और हम जो डिजाइन कर रहे हैं, इन दोनों के अंदर वो जो तालमेल बैठेगा वो तभी तो बैठेगा कि सर्टेन सेट ऑफ स्टैंडर्ड्स हमने बना लिए कि भाई व्हीकल का डायमेंशन इतना, लेंथ वेट हाइट इतनी होनी चाहिए, उसका वेट इतना होना चाहिए मैक्सिमम से मैक्सिमम। तो ऐसे सारे स्टैंडर्ड्स ऑप्ट करके हम डिजाइन कर रहे हैं, तो अब उसी के हिसाब से व्हीकल्स होते हैं। इसीलिए आप देखते होंगे अक्सर कि आपके व्हीकल के अंदर अगर आपने कोई मॉडिफिकेशन कर लिया है जो कंपनी ने नहीं लगा करके दिया था, जिससे आपने गाड़ी खरीदी है, मैन्युफैक्चरर ने नहीं लगाया था, लेकिन आपने एड ऑन कर लिया है, तो उसके ऊपर चालान हो जाता है। क्यों हो जाता है? क्योंकि वो स्टैंडर्ड स्पेसिफिकेशंस के अंतर्गत नहीं है, वो रोड के ऊपर कहीं ना कहीं सेफ्टी के साथ खिलवाड़ कर रहा है। अब आते हैं हमारी चीजों के ऊपर। काफी मतलब आपको एक ओवरव्यू तो मिल ही गया होगा कि इंपॉर्टेंस क्या है हाईवे के अंदर हमारे डिजाइन का और किन फैक्टर्स के ऊपर हम डिजाइन करने वाले हैं। हमें सबसे पहले ज्योमेट्रिक फीचर्स देखने होंगे। ज्योमेट्रिक फीचर्स क्यों बना रहे हैं, क्यों उनको देख रहे हैं? फर्स्ट इज सेफ्टी, सबसे प्रायोरिटी पे सेफ्टी है। जान है तो जहान है। कंफर्ट का क्या करेंगे हम ऐसी गाड़ी लेकर के जो सेफ ही ना है। कंफर्ट ऐसी रोड का भी क्या फायदा जो सेफ ही ना है ड्राइव करने को, जिसपे एक्सीडेंट्स की प्रोबेबिलिटी ज्यादा हो जाती है। अब पुराने जमाने में जब तक चीजें होती नहीं थी, मतलब इंजीनियरिंग एस्पेक्ट नहीं था, लोगों की एक सेंस नहीं थी, साइंटिफिक थिंकिंग नहीं थी, तो जब तक साइंटिफिक टेम्परामेंट नहीं था तब तक क्या होता था, कोई रोड जा रही थी, भाई इस रोड के ऊपर यहाँ पे एक बड़ा सा पेड़ है, यहाँ जाते हैं, यहाँ बड़े एक्सीडेंट होते हैं। क्यों एक्सीडेंट होते हैं? क्योंकि सन उन्नीस सौ सैंतालीस के अंदर क्या हुआ था, एक परिवार जा रहा था, ठीक है, मियाँ बीवी थे, दो चार बच्चे थे और कुछ कुछ थे, किसी ने आके उन्हें परेशान किया, यहाँ आके डेथ हो गई। अब उनका पूरा परिवार भूत बन के इस पेड़ पे रह रहा है। यहाँ पे बड़े एक्सीडेंट्स होते हैं, जो भी यहाँ से जाता है लगभग एक्सीडेंट हो जाते हैं, रात को तो बहुत ही ज़्यादा होते हैं, रात को उनका प्रकोप बढ़ जाता है। तो वो जो एक इंजीनियरिंग एस्पेक्ट है कि इंजीनियरिंग के अंदर, इस रोड की इंजीनियरिंग के अंदर जो कमी थी उसको सुपरस्टिशन से कनेक्ट कर दिया जाता है। ये नहीं देखा जाता कि भाई ये मोड़ था, यहाँ पर विजिबिलिटी प्रॉपर नहीं बन पाती है, हो सकता है इस पेड़ की वजह से कहीं ना कहीं ऑब्स्ट्रक्शन आते हैं, इधर से आने वाले व्हीकल अनकंट्रोल्ड होकर के इस पे जा रहे हैं, विजिबिलिटी प्रॉपर नहीं बन रही क्योंकि उसको ऐसा लग रहा है कि सामने रोड सीधी है, यहाँ पर प्रॉपर कोई साइन बोर्ड्स नहीं दिए गए थे कि टर्न है, उसको ऐसे लगता है कि रोड पे एकदम से कुछ बैरियर आ गया है, वो अनकंट्रोल्ड हो जाता है। तो ऐसी चीजें हो जाती हैं। तो वही सारे पॉइंट्स आइडेंटिफाई करने होते हैं हमें कि इन चीजों को अवॉइड किया जा सके। एक्सीडेंट स्टडी भी तो होती है कि कौन से ऐसी लोकेशंस हैं किसी पर्टिकुलर रोड पर जहां सबसे ज्यादा एक्सीडेंट्स हो रहे हैं, तो उन पॉइंट्स को आइडेंटिफाई किया जाता है। फिर साइंटिफिकली सोचा जाता है कि किस वजह से यहाँ पर एक्सीडेंट होते होंगे, क्या रीजन है यहाँ पर। जैसे मेरा जो ननिहाल है वहां पे अक्सर ऐसा होता था कि एक पर्टिकुलर बस स्टॉप के पास में एक ऐसी जगह है, वहां बहुत ज्यादा एक्सीडेंट्स होते थे। रीजन क्या था? ऐसा ही कुछ था कि ये टर्न था एकदम वहां पर, और यहाँ इतने ज्यादा पेड़ थे कि कोई विजिबिलिटी ही नहीं है, यहाँ से दिख ही नहीं रहा कि सामने से आने वाले व्हीकल कौन है। रोड एकदम स्मूथ थी तो व्हीकल तेज स्पीड से आया करते थे। फिर ऊपर से यहाँ बस स्टॉप बना दिया, तो अब जो यहाँ से पहली बार इस रोड को यूज कर रहा है, जो इस तरफ से आ रहा है, वो मस्त अपनी स्पीड स्पीड में आ रहा है, उसे दिख ही नहीं रहा कि यहाँ पे बस स्टॉप है, यहाँ से एक मेन रोड है जो कनेक्ट हो रही है, तो वो अपनी स्पीड से आएगा और एकदम से जो भी बस स्टॉप से इधर जा रहा होगा, आ रहा होगा, उन लोगों के साथ कोलिजन्स हो जाते थे। तो इसकी वजह से बाद में उसी पॉइंट पे फोकस कैसे किया गया कि ये सारा वेजिटेशन यहाँ से हटाओ, विजिबिलिटी बने, इस कर्व को भी थोड़ा कम किया गया, सीधा किया गया, प्रॉपर साइन बोर्ड्स लगाए गए कि हाँ जी आगे जो है वो एक्सीडेंट प्रोन एरिया है, वहां पर बस स्टॉप है या फिर वहां पर थोड़ा क्राउडेड रीजन है तो धीरे चलें, या और नहीं तो वहां पे एक अच्छी चीज भी की गई, एक पुरानी कार जो है जो एक्सीडेंट हो चुका था जिसका, वो रख दी गई वहां पर, ठीक है। वो भी कैसे, एक प्लेटफॉर्म बनाया थोड़ी सी हाइट के ऊपर और उस पर वो टूटी हुई कार रख दी, जिससे क्या होगा कि एक साइकोलॉजिकल इफेक्ट होता है। हमें पता है कि भाई दुर्घटना से देरी भली, हमें पता है, लेकिन जो जब वो कभी लिखा हुआ दिखेगा ना तो उस टाइम हमारे दिमाग में जाएगा, उस टाइम एकदम से एक्सेलरेटर से पैर हटेगा हमारा कि यार ध्यान से चलो, सेफली चलो, ये सारी चीजें। तो वो चीजें हमें पता होती हैं, लेकिन जब हमें दिख जाए, वो विजुअल फॉर्म के अंदर दिख जाए। अब एक टूटी हुई कार आपको रोड के ऊपर दिख रही है और उधर से उस पर लिखा हुआ है कि your family is waiting for you, आपका परिवार आपका इंतजार कर रहा है। अगर इतनी सी चीज आपको वहां पर दिख जाएगी तो वो आपकी पूरी जर्नी की जो ड्राइविंग एक्सपीरियंस है उसी को बदल देगी, आप और ज्यादा अलर्ट हो जाएंगे, ध्यान देंगे वहां पर। तो ऐसी चीजें की जा सकती है टू अवॉइड एक्सीडेंट्स। तो ये सब कौन करेगा?
ये सब हम ही करेंगे, इंजीनियर्स ही करेंगे, चाहे हम क्रिएटिव थिंकिंग के थ्रू करें, चाहे हमारी इनोवेशंस के थ्रू करें, डिज़ाइन के थ्रू करें, कैसे भी करें। तो ज्योमेट्रिक डिज़ाइन की बात है, ज्योमेट्रिक डिज़ाइन के अंदर हमें कौन-कौन सी चीज़ें देखनी होंगी। ज्योमेट्रिक डिज़ाइन के अंदर पहले हम हाईवे का अलाइनमेंट देखेंगे, रोड के क्लासिफिकेशन देखेंगे कि हाईवे को कैसे कनेक्ट किया जाए, प्लेस ए से लेकर के अगर बी को कनेक्ट करना है तो किस तरीके से उसको कनेक्ट किया जा सकता है। उसके बाद पेवमेंट के सरफेस कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करेंगे। सरफेस कैरेक्टरिस्टिक्स का मतलब व्हीकल, रोड, व्हीकल के टायर और रोड के बीच में फ्रिक्शन है या नहीं है, फ्रिक्शन है तो किन किन टाइप्स का है, इनकी बात करेंगे। तो पेवमेंट सरफेस कैरेक्टरिस्टिक्स, इनके बारे में बात करेंगे। फिर क्रॉस सेक्शन के एलिमेंट कि हाईवे के काट दो आप, हाईवे को काट के देखो तो क्या क्या दिखेगा उसके क्रॉस सेक्शन के अंदर, उन सब एलिमेंट्स की स्टडी की जाएगी। फिर Sight distance एलिमेंट्स की, Sight distance element का मतलब कि अगर आपको व्हीकल एकदम से रोकना पड़ जाए, एकदम से रोकना पड़ जाए तो वो डिस्टेंस कितना है जो आपको चाहिए ही होगा इस व्हीकल को रोकने के लिए। तो एट ऑल टाइम्स उसको बोलते हैं सेफ Stopping Sight Distance. तो एट ऑल टाइम्स आपको इतना डिस्टेंस तो चाहिए ना, SSD तो चाहिए उस व्हीकल को रोकने के लिए, ब्रेक लगाने के लिए। अब अगर ऐसा हो गया कि एकदम से कोई ऑब्स्ट्रक्शन आ जाए, एकदम से कोई रुकावट आ जाए, एकदम से कोई शार्प कर्व आ जाए कि उतनी दूरी तक आपको दिख ही नहीं रहा है, तो ब्रेक कब अप्लाई करेंगे हम? तो इसीलिए हम ये सुनिश्चित करते हैं कि हमेशा जब भी हम हाईवे के ऊपर होते हैं तो इतनी दूरी तो हमें मिले जिससे कि हम उस व्हीकल को रोक पाए, हमें वो ऑब्स्टेकल कम से कम इतनी दूरी पर तो दिख जाए जहां तक हम उसे रोक पाए, जिसको SSD बोलते हैं। फिर उसके बाद आ जाता है OSD, मतलब रोड का वो स्ट्रेच कौन सा है, हमेशा उतना डिस्टेंस तो हमें दिखता रहे कि एक आगे जाने वाले व्हीकल को हम ओवरटेक कर पाए, इससे पहले कि सामने से भी एक व्हीकल आ रहा था वो हमसे टकरा जाए। तो वो डिस्टेंस हमेशा अवेलेबल कौन सा है, वो ओवरटेकिंग Sight Distance होता है, वो हमें देखना होगा। इंटरसेक्शंस पे देखना होगा कि दो रोड आपस में इंटरसेक्ट हो रही थी, तो जब दो रोड आपस में इंटरसेक्ट हो रही हैं तो एट ऑल टाइम यहां से आने वाली कोई कार है, एक कार इस तरफ से आ रही है, इनको भी तो विजिबिलिटी चाहिए ना कि जब एक्सीडेंट्स के चांस बने अगर इस intersection के ऊपर, तो इसको यहां से यहां इतना डिस्टेंस मिल जाए कि ये भी रुक पाए, इसको यहां से यहां इतना डिस्टेंस मिल जाए कि ये भी रुक पाए। तो ये वाला डिस्टेंस कितना होना चाहिए ये भी हम ही डिजाइन करते हैं यहाँ पर। तो ये Sight Distance होते हैं, दिखने वाले साइट वाले डिस्टेंस एलिमेंट्स होते हैं जो हमें निकालने होंगे, कैलकुलेट करने होंगे। Horizontal alignment के आ जाते हैं कि आपको अगर कर्व के ऊपर जाना है तो कर्व का डिग्री कितना दिया जाए, कितना रेडियस कम से कम ऑप्ट करें हम कि जिससे कोई कंफर्ट में प्रॉब्लम ना हो, सेफ्टी में कोई कॉम्प्रोमाइज ना हो। फिर उसके बाद आ जाता है कि इस आउटर एज को कितना उठा दें, मतलब Super elevation प्रोवाइड करते हैं हम, रोड के आउटर एज को उठा देते हैं, Super elevation प्रोवाइड कर देते हैं सेंट्रीफ्यूगल फोर्स को काउंटरएक्ट करने के लिए। तो ये सब Horizontal alignment में आ जाते हैं। एक्स्ट्रा वाइडनिंग प्रोवाइड करते हैं, जो हमने साइकोलॉजिकल वाइडनिंग का एग्जांपल लिया था वो प्रोवाइड करते हैं। Vertical अलाइनमेंट्स पे आते हैं, तो Vertical alignment का मतलब जब भी आपको अब एक ऐसी रोड डिजाइन कर दी आपने, मतलब आपने डिजाइन नहीं की, आपका दोस्त जो हमेशा बोलता रहता है इंजीनियर ये इंजीनियर वो, तो आपने बोला जाओ खुद जाके रोड बना लो, अब उसने रोड खुद से बना ली। अब एक ऐसा रीजन आया जहां पर रोड ऐसे जा रही थी, एक ऐसा कर्व आ गया, वर्टिकल कर्व आ गया। अब उसने रोड डिजाइन कर दी, लेकिन रोड में दिक्कत क्या आई, दिन में तो कोई प्रॉब्लम नहीं थी, दिन में तो वो यहाँ से लेकर के यहाँ वाले व्हीकल को भी देख पा रहा था, जो मर्जी व्हीकल आ गया, दिन में तो सारे व्हीकल्स को वो देख पा रहा था। लेकिन रात में क्या हुआ, अब उसको सिर्फ हेडलाइट काम कर रही है उसकी, रात को तो हेडलाइट उसका सिर्फ यहाँ तक का विजन दे रही है, यहाँ वाला व्हीकल पता ही नहीं लग रहा, यहाँ कोई ऑब्स्ट्रक्शन है वो पता ही नहीं लग रहा। तो जब तक वो यहाँ पे पहुंचेगा तो उसको सिर्फ इतना ही दिख रहा है, और एकदम से ये जब उसे दिखना शुरू होगा तो वो इतनी कम डिस्टेंस बच जाएगा कि वो उस कोलिजन को अवॉइड नहीं कर पाएगा, ब्रेक अप्लाई नहीं कर पाएगा। तो इसीलिए valley curve किस तरीके से डिजाइन किया जाए, valley curve इस तरीके से डिजाइन किया जाए कि रात के समय हमेशा इतना हेडलाइट डिस्टेंस मेंटेन रहे। इस कर्व को कुछ इस तरीके से बनाएंगे कि हमेशा इतना डिस्टेंस मेंटेन रहे विजिबिलिटी का जिसमें हम व्हीकल को रोक पाए। हमें यह भी सुनिश्चित करना होगा कि जब भी हम किसी ऐसे valley curve के अंदर जाते हैं तो क्या होता है, अगर आप कार में बैठे हैं तो आपने ऑब्जर्व किया होगा कि जब भी आप ऐसे कर्व में जाते हैं तो एकदम से शॉकर्स जो हैं या शॉक एब्जॉर्बर्स जो होते हैं आपके व्हीकल के, सस्पेंशन जो होते हैं वो पूरे कंप्रेस हो जाते हैं, और एकदम से वो पूरे कंप्रेस होते हैं तो एक झटका लगता है, एक जर्क आता है आपको, अनकंफर्टेबल सिचुएशन नजर आती है वहां पर। तो वो ना हो, कंफर्ट हो जब आप किसी valley curve के ऊपर जा रहे हैं। ये सब कौन करेगा, इंजीनियर्स करेंगे। तो ये vertical alignment के अंतर्गत आ जाते हैं। हाँ जी दोस्त, मैं अभी फ़िलहाल किसी और प्लेटफॉर्म कहीं भी नहीं पढ़ा रहा हूँ, कहीं पे आपको कोई और कोर्स दिखाई देता है अगर, लेना ना लेना ये सब आपकी चॉइस होती है कहीं भी, ठीक है। लेकिन मेरा कहीं पे भी कोई और पेड कोर्स कहीं भी नहीं चल रहा है। यूट्यूब पे अगर फ्री क्लासेस हम कर रहे हैं, फ्री, फ्री कोर्स पढ़ा रहे हैं तो वो यहाँ पढ़ा रहे हैं। पेड की अगर बात करें तो अपनी जो खुद की एक ऐप है Sandeep Jyani CIVIL नाम है, उस पर चल रहा है। इसके अलावा आपको पुराने प्लेटफॉर्म या कहीं भी आपको कुछ भी दिखाई देता है तो उसको इग्नोर कर दीजिएगा। आपको लेना हो, पढ़ना हो ना पढ़ना हो, वो आपकी चॉइस है कि आपको कहाँ से पढ़ना है। चाहे आप मेरा ही कोई और कोर्स रैंडमली बना करके वहां पर प्रेजेंट कर रहा है, कहीं भी कुछ भी कर रहा है, तो उसके बारे में मुझे ज़्यादा नहीं बोलना है, जिसको जो सही लगे वो करता रहे, ठीक है। हमें इन सब चीज़ों के अंदर पढ़ना भी नहीं है, ना इन चीज़ों को मैं इतनी वैल्यू देता हूँ। हम अपना काम ईमानदारी से करेंगे, बेहतर करेंगे, तो जो कॉपी कर रहा है या फिर जो भी गलत तरीके यूज़ कर रहा है वो ज़्यादा टाइम तो वैसे भी सस्टेन नहीं कर पाएगा। तो आपके ऊपर है, आप इस चीज़ के लिए अवेयर ज़रूर रहिएगा कि मेरे कहीं और कोई भी सेशन जो है वो नहीं चल रहे हैं। पहले भी वहाँ पर जो भी पेड कोर्सेज थे उनके लिए भी मैंने बता दिया था, नवंबर से स्टार्ट कर दिया था ये बोलना कि फ्रॉम नवंबर अब से मेरे कोई भी पेड कोर्सेज जो हैं वो नहीं आ रहे हैं, तो अकॉर्डिंगली आप डिसाइड करें। अब भी मैं वही चीज़ बोलूँगा, ये भी नहीं बोलूँगा कि भाई वहाँ जाके मत लो आप, आपको सही लगे तो लीजिएगा, नहीं लगे तो नहीं लीजिएगा, लेकिन सिर्फ चीज़ इतनी है, अवेयर रहना आप। किसी भी तरीके का जो एक भ्रम होता है, धोखा होता है, वो नहीं होना चाहिए कि मुझे नहीं पता वहाँ पे ये डिस्प्ले करवाया जा रहा है या नहीं करवाया जा रहा है कि this teacher is no long associated with us, with us. तो थोड़ा सा आप खुद से भी अवेयर रहिएगा।
चलें आगे। पहली, अब फैक्टर्स कौन कौन से हैं जो इस ज्योमेट्रिक डिजाइन को इंपैक्ट करते हैं। पहला फैक्टर आ जाता है रूरल, मतलब type of roads. Type of roads के अंदर रोड किस टाइप की है जिसको हम डिजाइन करने जा रहे हैं। तो रूरल रोड्स, अब रूरल के अंदर भी हो सकता है कि किसी ग्रामीण क्षेत्र से जो रोड जा रही है वो नेशनल हाईवे हो सकता है जो अलग-अलग स्टेट्स को ज्वाइन कर रहा है, वो एक्सप्रेस वे हो सकता है जिनकी स्पीड 120 किलोमीटर पर आवर तक है। अभी फिलहाल डिस्कशन चल रहे हैं कि स्पीड जो है वो और बढ़ा दी जा सकती हैं या नहीं, लेकिन फिलहाल 120 kilometre per hour maximum speed. State highways की अगर हम बात करें तो अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट्स को जो ज्वाइन करने वाले हाईवे हैं और जो रूरल एरिया से जा रहे हैं, ग्रामीण क्षेत्र से जो जा रहे हैं, उनको हम क्या बोल देते हैं, स्टेट हाईवेज बोल देते हैं। फिर आती हैं एमडीआर्स या मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड्स इनको बोलते हैं। ये किसी डिस्ट्रिक्ट की पॉपुलेशन के अलग-अलग एरियाज को कनेक्ट करता है। फिर अदर डिस्ट्रिक्ट रोड्स आ जाती हैं, ओडीआर आ जाती हैं, फिर उसके बाद विलेज रोड आ जाती हैं। ठीक है, विलेज रोड्स जो विलेज के अंदर या विलेज के अलग-अलग पोर्शंस जो है उनको कनेक्ट कर रही हैं। उसके बाद आती हैं urban roads. Urban roads urban area से जो रोड्स पास कर रही हैं, अब वो एक्सप्रेस वे भी हो सकता है, आर्टीरियल रोड्स भी हो सकते हैं। आर्टीरियल रोड्स मतलब एक सिटी के कुछ मेजर पोर्शन से जो रोड कनेक्ट करके आ रही है, जहां पर अर्बन ट्रैफिक आ रहा है, सिटी ट्रैफिक आ रहा है, आर्टीरियल रोड्स आ जाती हैं उसमें। फिर उन्हीं के सब पोर्शन सब आर्टीरियल रोड्स आ जाती हैं। कलेक्टर रोड्स आ जाती हैं, डिफरेंट डिफरेंट रोड से कनेक्ट करके जो आपको ट्रैफिक लेकर के आ रही हैं। लोकल स्ट्रीट्स आ जाती हैं। तो ये अर्बन एरिया से निकलने वाली सारी रोड्स हैं। अगला डिजाइन का इंपॉर्टेंट फैक्टर आ जाता है। पहला, जब हम डिजाइन कर रहे हैं तो हमें कोई बताएगा तो सही ना कि ज्योमेट्रिक डिजाइन किसके लिए करना है, तो टाइप ऑफ रोड क्या है, पहला क्राइटेरिया वो। दूसरा व्हीकल। अब व्हीकल का टाइप जो है उसको हम बोलते हैं कि डिजाइन व्हीकल। हम एक डिजाइन व्हीकल मान के चलते हैं, उसके हिसाब से रोड को डिजाइन कर देते हैं। अब वो डिजाइन व्हीकल भी कौन सा लेते हैं, मैक्सिमम से मैक्सिमम वाला, सबसे बड़े डायमेंशन वाला व्हीकल ले लीजिए, सबसे हैवी वेट वाला व्हीकल ले लीजिए। तो उसके हिसाब से अगर रोड सेफ है तो बाकियों के लिए भी सेफ हो जाएगी। तो डिजाइन व्हीकल कंसीडर करते हैं। डिजाइन व्हीकल में अब जैसे आप जो व्हीकल यूज करते हैं घर में, कार यूज करते हैं, बाइक यूज करते हैं, जो पर्सनल यूज के लिए, उसे नॉन ट्रांसपोर्ट व्हीकल बोला जाता है। ट्रांसपोर्ट व्हीकल जो भी कमर्शियल पर्पसेज के लिए आप यूज करते हैं, जिनकी येलो नंबर प्लेट्स होती हैं, वो आप यूज करते हैं, वो ट्रांसपोर्ट व्हीकल्स के अंतर्गत आ जाते हैं। इनके डायमेंशंस आपको कहीं ना कहीं किसी एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। Motor vehicle other than transport having not more than two axle. Axle क्या होता है? दो व्हील्स जिससे कनेक्टेड होते हैं, एक व्हील ये, दूसरा व्हील ये, ये जिससे कनेक्टेड होते हैं इसको बोलते हैं हम एक्सेल। तो एक कार के अंदर दो एक्सेल होते हैं, हर एक्सेल पे दो दो व्हील्स लगे हुए होते हैं। सो एक ऐसा vehicle other than transport having not more than two axle, तो उसकी लेंथ 9.5 मीटर मैक्सिमम हो सकती है। Transport vehicle with rigid frame with two और मोर एक्सेल, दो या दो से ज्यादा एक्सेल अगर हैं तो 11.25 मीटर हो सकती है उसकी लेंथ।
Articulated vehicle with more than two axle, एक से ज्यादा एक्सेल उसके अंदर अगर प्रेजेंट होते हैं, जैसे जो ट्रक्स होते हैं आप देखते होंगे, या कुछ सर्टेन बसेस इंडिया के अंदर ऐसी कम चलती हैं, एक बस फिर दूसरा पोर्शन उसका दो सेपरेट पोर्शंस होते हैं आपस में कनेक्टेड होते हैं, तो वो ये कह लीजिए जैसे ट्रेन के दो वैगन्स कनेक्टेड होते हैं वैसे ही उस बस के दो पोर्शन कनेक्टेड होते हैं। आर्टिकुलेटेड मल्टीपल एक्सेल्स उसके अंदर होते हैं, तो इसको हम इसकी वेट 16 मीटर। ट्रक या ट्रेलर जो होता है या ट्रैक्टर ट्रेलर, इनके कॉम्बिनेशन 18 मीटर मैक्सिमम से मैक्सिमम लेंथ हो सकती है। अदर देन ट्रांसपोर्ट व्हीकल अगर है तो 2.5 मीटर उसकी मैक्सिमम विड्थ होगी। तभी तो आप देखते होंगे जो भी आप व्हीकल्स देखते हैं उनकी विड्थ 2.5 मीटर से ज्यादा नहीं होती है। जितने भी आप गाड़ियां देखते हैं, बड़ी से बड़ी कार ले लीजिए, फॉर्च्यूनर भी ले लीजिए आप, चाहे फॉर्च्यूनर का भी अगर आप देखेंगे तो 2.5 मीटर आपको नहीं दिखाई देगा, 1.85 के आसपास होते हैं उसकी विड्थ भी। तो विड्थ भी रिस्ट्रिक्टेड होती है, ऐसा नहीं है कि जितना मर्जी वाइड व्हीकल आप बनाते चले जाएं। ट्रांसपोर्ट व्हीकल होगा तो उसकी 2.7 मीटर तक अलाउड होती है। फिर उसके बाद हाइट की अगर हम बात करें तो डबल डेकर बसेस के केस में 4.75 metre, other for normal application 3.8 metre और others carrying ISO containers. ISO containers कौन से होते हैं? जो ट्रेन के ऊपर जाते हुए कंटेनर्स आपको दिखते हैं। ट्रक्स के ऊपर भी कंटेनर्स होते हैं जिनके अंदर एक्सपोर्ट का सामान जाता है या इंपोर्ट का भी हो सकता है, इंपोर्ट कर रहे हैं एक्सपोर्ट कर रहे हैं तो उसके लिए जो यूज होते हैं, जो आप देखते होंगे जैसे जिनके अंदर गाड़ियां आती हैं ऐसे व्हीकल्स, तो वो कंटेनर्स में ही आती हैं। कुछ और अगर एक्सपोर्ट हो रहा है एज इट इज पूरा का पूरा कंटेनर, जैसे जो शिप्स होती हैं, ये शिपिंग वर्ड कहाँ से आया? एक जगह से दूसरी जगह सामान को भेजना, गुड्स को भेजना शिप्स के थ्रू, तो शिपिंग वर्ड यूज करने लग गया। आजकल आपने देखा होगा जैसे अमेजॉन है तो अमेजॉन एक्चुअल में उस शिपिंग वर्ड को ही यूज कर रहा है। अमेजॉन शिपिंग उन्होंने स्टार्ट कर दी कि शिप के थ्रू उन्होंने शिप्स जो हैं वो भी एक्वायर किए हैं कि वो एक कंट्री से दूसरे कंट्री या शिप के थ्रू, वाटर के थ्रू जो है पानी, पानी के थ्रू अपना सामान एक जगह से दूसरे जगह भेज पाए। एयर के थ्रू भी अभी उन्होंने प्राइम एयर जो है वो भी स्टार्ट किया। तो इसके अंदर अगर हम कह रहे हैं यहाँ पर जो कंटेनर्स होते हैं वो कंटेनर्स एज इट इज जाते हैं। प्लेन में ऑब्वियसली इतना बड़ा कंटेनर नहीं जाएगा, लेकिन शिप्स जो होती हैं यहाँ से कुछ सामान पैक हुआ वो एज इट इज पूरे कंटेनर के अंदर ही पैक हो गया, कंटेनर में एज इट इज गया, वो कंटेनर वहां शिप पर भी एज इट इज कंटेनर के फॉर्म में उस बॉक्स के फॉर्म के अंदर ही लोड हो जाता है, आगे भेज दिया जाता है। तो वो कंटेनर्स ट्रक्स के थ्रू जाते हैं, ट्रेन्स के थ्रू जाते हैं। तो ये जो आईएसओ कंटेनर्स के लिए अगर हम बात करें तो 4.2 मीटर जो है इनकी हाइट होनी चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट अगर हम देखें तो आता है टोपोग्राफी। टोपोग्राफी क्या होता है ये याद भी रखना है आपको। What is topography?
What is topography? Articulated का मतलब दोस्त, आर्टिकुलेटेड व्हीकल में जो वो वाला ट्रक नहीं होता जिसका एक पोर्शन अलग, कुछ इस प्रकार से एक पोर्शन उसका सेपरेट होता है, फिर ये वाला पोर्शन सेपरेट होता है, मल्टीपल एक्सेस होते हैं, फिर जब ये टर्न करता है तो इसका ये पोर्शन अलग से टर्न कर जाता है, पीछे से घूमता हुआ ये वाला पोर्शन आ जाता है, ये आर्टिकुलेटेड होता है। आर्टिकुलेटेड बसेस भी होती हैं, कुछ इस तरीके से कनेक्टेड होती हैं। ऑब्वियसली ये वाला पोर्शन इंटरनली भी कनेक्टेड रहता है, लेकिन ऐसे कनेक्टेड होती हैं। जो भी आप लो फ्लोर बसेस देखते हैं ना, जो भी लोकल बसेस चलती हैं, जैसे अगर दिल्ली ट्रांसपोर्ट की जो चलती हैं वो, या फिर जिस भी स्टेट में आप रह रहे हैं उसके कैपिटल में वहाँ का स्टेट ट्रांसपोर्ट जो चलता है, रेड कलर की बसेस जो होती हैं, येलो कलर की बसेस जो होती हैं, जो चल रही होती हैं, लो फ्लोर जो होती हैं, वो बसेस वैसे ही होती है, बस उससे लेंथ ज़्यादा होती है, दो पोर्शन उसके ऐसे कनेक्टेड होते हैं। तो इंडिया में I don't think so कहीं पे अगर ऐसी होगी, मैंने देखी होगी, लेकिन हाँ बाहर चलती है, यूरोप में और उस साइड काफ़ी चलती हैं वो। तो ये हमारे पास आ जाते हैं व्हीकल्स, इनके स्पेसिफिकेशन आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट आता है टोपोग्राफी। टोपोग्राफी की अगर हम बात करें तो जिस जगह की आप बात कर रहे हैं, कंट्री स्लोप का मतलब उस पर्टिकुलर लोकेशन, उस पर्टिकुलर जगह की बात कर रहे हैं, तो वहां का स्लोप कैसा है, ग्राउंड का स्लोप कैसा है। ग्राउंड का स्लोप मतलब क्या, फ्लैट ही तो होता है, ऐसा नहीं होता। अगर हम क्लोजली ऑब्जर्व करेंगे, अब तक तो हमें हमारे घर का जो फ्लोर है वो भी फ्लैट लगता है। अगर आप अपने घर का फ्लोर देखेंगे, रूम का फ्लोर देखेंगे, आपको वो भी फ्लैट लगेगा, लेकिन वो फ्लैट है नहीं, उसमें भी कुछ ना कुछ स्लोप है। तभी तो जब पानी गिराया जाता है इसके ऊपर, वो एक साइड में फ्लो कर जाता है। हमारे घर के आंगन में अगर बारिश आ जाए, या फिर आप जब घर को जब भी वॉशिंग कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, पानी अगर गिरा दे रहे हैं तो वो फ्लो करके क्यों जा रहा है, क्योंकि कुछ ना कुछ स्लोप प्रोवाइडेड है वहां पर कि किस साइड वाटर ड्रेन होना चाहिए। तो इसी तरीके से जो ग्राउंड होता है उसका भी स्लोप होता है। तभी तो आपके सिटी के अंदर जब भी जिस जगह भी सिटी में, टाउन में, विलेज में, गांव में, कहीं भी अगर आप रह रहे हैं, अगर बारिश होती है तो कोई एक पर्टिकुलर लोकेशन होती है उस गांव की जहां पर सारा पानी बह करके चला जाता है। एक बड़ा सा तालाब होता है जिसके अंदर सारा पानी बारिश का जाकर के इकट्ठा हो रहा है। वो क्यों हो रहा है? क्योंकि कुछ ना कुछ वहां पर स्लोप है ना, कि अलग अलग स्ट्रीट से, गलियों से, या फिर ड्रेन्स जो हैं उनके थ्रू पानी फ्लो करके उस पर्टिकुलर लोकेशन तक पहुंच रहा है। तो जगह का स्लोप है, कुछ ना कुछ कंट्री स्लोप है वहां पर। अब वो स्लोप अगर जीरो से टेन परसेंट के बीच में है तो आप उसे बोल देते हैं कि ये प्लेन रीजन है, तो आप उसको प्लेन रीजन कह देते हैं। अगर दस से पच्चीस परसेंट के बीच में है तो उसको बोलते हैं रोलिंग टेरेन है ये यहाँ पर। फिर अगर हिली रीजन में चले जाएं, माउंटेनियस रीजन में चले जाएं, तो पच्चीस परसेंट से साठ परसेंट तक इसको बोलते हैं माउंटेनियस। और फिर माउंटेनियस रीजन में भी आगे अगर हम देखें तो स्टीप आ जाता है, जहां पर एकदम खड़ी चढ़ाई है या फिर ऐसा कुछ कि बहुत ही ज्यादा स्लोप है, तो उसको उस केस में हम उसको बोल देते हैं कि वो स्टीप है।
ये वैल्यूज याद रखनी है। किस टोपोग्राफी को हम या किस टेरेन को प्लेन बोल रहे हैं, रोलिंग बोल रहे हैं, माउंटेनियस बोल रहे हैं, स्टीप बोल रहे हैं। आप अक्सर ऐसा सुनते होंगे ना, आजकल बहुत ज़्यादा ये चलता है, कोई भी नई कार लॉन्च होती है तो उसके बाद बहुत सारे यूट्यूबर्स आ जाते हैं या फिर जो ऐसे जो रिव्यू करते हैं उन व्हीकल को, फिर वो आपको एक वर्ड यूज़ करते हैं कि हाँ ये किसी भी टेरेन में आप इसको चला लीजिए, एकदम स्मूथ चलेगी, मतलब प्लेन रीजन में आप इसको चलाइए, आप इसको माउंटेन्स पे ले जाइए, हिली एरियाज के अंदर ले जाइए, तो कैसे भी टेरेन में आप उसको चला सकते हैं। तो वो टेरेन या टोपोग्राफी, टोपोग्राफी क्या है? फीचर। टोपोग्राफी मतलब फीचर, चाहे वो मैन मेड हो चाहे वो नेचुरल हो, तो टोपोग्राफी फीचर से एसोसिएटेड है। किसी भी एरिया के जो फीचर्स होते हैं वो टोपोग्राफी कहलाता है। अब बात आ जाती है टेरेन की, तो प्लेन टेरेन मतलब जहां पर स्लोप जो हो वो जीरो से दस परसेंट के बीच में हो, दस से पच्चीस तो रोलिंग, माउंटेनियस में पच्चीस से साठ और उसके बाद स्टीप आ जाता है। नेक्स्ट बात आती है ट्रैफिक कैपेसिटी की, फैक्टर्स अफेक्टिंग ज्योमेट्रिक डिजाइन, जिसमें हमने पहला पढ़ा था कि रोड का टाइप क्या है, दूसरा हमने पढ़ा था कि व्हीकल का टाइप क्या है, इनके डायमेंशन रिस्ट्रिक्शंस आ जाते हैं, तीसरा टोपोग्राफी कि किस जगह के लिए, किस लोकेशन के लिए हम हाईवे डिजाइन कर रहे हैं, क्या प्लेन रीजन के लिए है, क्या रोलिंग के लिए है, क्या माउंटेनियस के लिए है, या फिर स्टीप रीजन के अंदर कर रहे हैं। उसके बाद ट्रैफिक की कैपेसिटी क्या है, क्षमता क्या है। अब ट्रैफिक की कैपेसिटी बताएं किस टर्म्स में, आपको अगर कोई बोले कि रोड डिजाइन करो तो आप कहेंगे कि ये बता दीजिए मुझे कि उस रोड के ऊपर कितने व्हीकल्स जाते हैं। अब कोई आपको बताए कि भी एक घंटे के अंदर एक हज़ार कारें चली जाती है, पाँच सौ ट्रक चले जाते हैं, चार सौ बाइक चली जाती हैं, पाँच सात बुलेट कार चली जाती हैं। ऐसे अगर डेटा बताएगा तो कैसे काम चलेगा, हम कितना ज़्यादा डेटा जो है उसको कैसे हम एक्सेस करेंगे उसको। तो इससे बेटर तरीका ये रहता है कि हम एक यूनिट बना लें, एक यूनिट ले लें, हम पैसेंजर कार यूनिट्स की टर्म्स में उसको कन्वर्ट कर लें। तो इसको क्या बोलते हैं, पैसेंजर कार यूनिट बोलते हैं। मतलब आप एक कार के इक्विवेलेंट मान लें आप, जैसे अगर आपको कोई साइकिल को रिप्रेजेंट करना है कि भाई एक साइकिल गई, एक साइकिल निकली, या एक मोटरसाइकिल या एक स्कूटर निकला, तो उसको बोलेंगे कि वो आधी कार के बराबर है, हाफ पीसीयू है, हाफ पैसेंजर कार यूनिट है। अगर कोई कार निकली, ऑटो रिक्शा निकला या फिर वैन निकली तो उसको बोलेंगे वन, वन काउंट करना है इसको आप। अगर कोई साइकिल रिक्शा निकला तो उसको वन पॉइंट फाइव काउंट करना। ऐसा क्यों? साइकिल रिक्शा इतना बड़ा थोड़ी ना होता है, कार से बड़ा थोड़ी ना होता है। अगर आप कोई बैलगाड़ी को देखेंगे तो उसे छह कार के बराबर काउंट करना, ऐसा क्यों? तो ये जो क्राइटेरिया दिया जाता है, ये जो रिलेटिव क्राइटेरिया है एक पैसेंजर कार यूनिट में किसी व्हीकल को कन्वर्ट करने का, वो है on the basis of its congestion. कितना ये रुकावट पैदा कर रहा है हमारे व्हीकल को, हमारे रोड के फ्लो को, कंजेशन क्रिएट कितना क्रिएट कर रहा है। अगर को, अगर कोई बैलगाड़ी रोड पर जा रही होगी तो वो ऑब्स्ट्रक्शन क्रिएट कर देगी ना, वो स्मूथ फ्लो होने नहीं देगी। भले ही वो खुद इतना स्पेस ऑक्यूपाई नहीं कर रही है, लेकिन उस फ्लो को वो डिस्टर्ब कर देती है। तो वो कितना कंजेशन क्रिएट कर रही है as compare to a single car, वो हम कंपेयर कर रहे हैं, तो वो छह गुना कर रही है, सिक्स टाइम्स हम कंसीडर कर रहे हैं।
फिर ट्रक बस इनको हम थ्री टाइम्स कंसीडर कर लेते हैं, साइकिल रिक्शा 1.5 टाइम्स कंसीडर कर लेते हैं on the basis of how much congestion they are creating to the flow of traffic. तो ये हमारे पास पीसीयूज आती हैं। ऑब्जेक्टिव में ये पूछ सकता है आपसे कि कार के लिए पैसेंजर कार यूनिट कितनी, तो वन, साइकिल के लिए कितनी पॉइंट फाइव, साइकिल रिक्शा के लिए कितनी वन पॉइंट फाइव, फिर उसके बाद अगर बैलगाड़ी के लिए कितना तो सिक्स। इस तरीके से ये आपसे पूछ सकता है। तो इसे पैसेंजर कार यूनिट्स की फॉर्म में हम कन्वर्ट कर देते हैं। उसके बाद एक और खास बात आती है, दो तरीके से ट्रैफिक को नापा जा सकता है। ट्रैफिक को मेजर करना है अगर हमें तो दो तरीके से हम बता सकते हैं। पहला तरीका हो सकता है वॉल्यूम की फॉर्म में बताना ट्रैफिक को, और दूसरा तरीका हो सकता है डेंसिटी के फॉर्म में ट्रैफिक को बताना। अब वॉल्यूम और डेंसिटी क्या है इनको समझते हैं। आप किसी रोड पर चले गए, उस रोड के ऊपर जा करके आपने एक पर्टिकुलर लोकेशन पे जाके बैठ गए आराम से कि बहुत टाइम है अपने पास, एकदम बहुत जिंदगी में सबसे ज्यादा टाइम अपने पास है, तो रोड किनारे जाकर के बैठ गए। इस सेक्शन पर नजर गड़ा ली हमने, टाइम हमारे पास है और टाइम मेजरमेंट डिवाइस भी है, घड़ी भी है, टाइम नोट करना शुरू कर दिया। हमने ये देखा कि एक घंटे में इस पर्टिकुलर सेक्शन से कितने व्हीकल्स निकले, तो कितने व्हीकल्स हमारे पास निकले पर आवर, ये मेजर कर सकते हैं, वॉल्यूम मेजर कर सकते हैं, number of vehicles per hour ये मेजर कर सकते हैं। फिर आपने कहा कि नहीं भाई थोड़ा और हाईटेक काम करेंगे। क्या हाईटेक काम करेंगे? आप क्या कहेंगे कि मैं तो ड्रोन खरीद के ले आऊंगा, एक एक ड्रोन खरीद लिया। आपने क्या किया, किसी भी टाइम पे एक पर्टिकुलर डिस्टेंस एल लिया, एक, एक किलोमीटर का डिस्टेंस ले लिया। अब आपने ड्रोन से ऊपर जाकर के एकदम से एक पिक्चर क्लिक कर ली, वो पिक्चर क्लिक कर ली तो उस पिक्चर में आपको दिखाई दिया कि इस पर्टिकुलर रोड के अंदर एन नंबर ऑफ व्हीकल्स हैं, या फिर इस पर्टिकुलर एल लेंथ में या इस एक किलोमीटर के अंदर इतने व्हीकल्स हैं। तो आपने उसको रिप्रेजेंट कर दिया so and so numbers of vehicle per kilometre. तो ये इंस्टेंट है, फोटो खींची आपने, फोटो खींची और देखा कि इस एल लेंथ के अंदर कितने व्हीकल्स हैं, कितने व्हीकल्स पर किलोमीटर हैं। तो एक तो ट्रैफिक को दे स-, देखा जा सकता है वॉल्यूम की टर्म्स में, दूसरा देखा जा सकता है डेंसिटी की टर्म्स में। हम किसकी टर्म्स में देख रहे हैं, वॉल्यूम की टर्म्स में हम कैलकुलेट कर रहे हैं कि एक पर्टिकुलर सेक्शन पे खड़े हो जाओ, यहां से कितने नंबर ऑफ व्हीकल्स निकल रहे हैं एक घंटे के अंदर, वो व्हीकल्स पर आ रहा है। तो अभी बात कर रहे हैं किसकी, वॉल्यूम की बात कर रहे हैं। आपने डेटा कलेक्ट किया, आपने डेटा कलेक्ट किया, कितना डेटा कलेक्ट किया, पूरे साल का डेटा कलेक्ट कर लिया। अब पूरे साल का डेटा है आपके पास, डे वन से लेकर के थ्री सिक्सटी फिफ्थ डे तक का आपके पास, एक जनवरी से लेकर के इकतीस दिसंबर तक का आपके पास डेटा है। आपने उन सारे दिनों में, उन थ्री सिक्सटी फाइव डेज में से और हर एक दिन में से वो सारे घंटे निकाले जिनमें सबसे ज्यादा ट्रैफिक था, सबसे ज्यादा वॉल्यूम था, सबसे ज्यादा व्हीकल पर आवर जा रहे थे। एग्जाम्पल ही मैं ले रहा हूं, एग्जाम्पल के तौर पे लेट से कि आपको किसी पर्टिकुलर रोड से एक हजार, मान लीजिए कोई एक पर्टिकुलर डेट आ गई, आज की डेट मान लीजिए कि चार मार्च को सबसे ज्यादा ट्रैफिक देखने को मिला शाम को आठ बजे, हजार व्हीकल निकले थे पर आवर।
फिर आपने देखा नेक्स्ट कोई की कोई एक दिन जो है वो ऐसा ट्रैफिक आया था जहां पर 926 व्हीकल पर आवर निकले थे। फिर उसके बाद एक दिन कोई एक डेट कोई ऐसी थी जिस डेट पर जिस आवर पर ट्रैफिक जो था वो 900 व्हीकल पर आवर था, एंड सो ऑन। ऐसे करते करते आप चले गए तीसवें पर। तीसवां वो घंटा था, थर्टीएथ वो आवर था जिसमें लेट से 706 व्हीकल पर आवर जाते हुए नजर आए। तो एक साल के वो टॉप 30 आवर्स आपने निकाल लिए जिनमें सबसे ज्यादा ट्रैफिक था। अब आता है कि किसके हिसाब से डिजाइन करें, कि मतलब सबसे मैक्सिमम वाले ट्रैफिक वाले के हिसाब से डिजाइन करें या किसके हिसाब से डिजाइन करें। तो हम ऐसा बोलते हैं कि आप मैक्सिमम वाले के लिए करेंगे ना तो एक साल में ऐसे 29 घंटे ही तो हैं जब ट्रैफिक ज्यादा आ रहा है। हम किसके हिसाब से डिजाइन कर लेते हैं, 30वें नंबर के हिसाब से। हम 30वें नंबर के हिसाब से डिजाइन कर लेते हैं। फर्स्ट वाले के लिए क्यों नहीं डिजाइन करते, क्योंकि एक साल में ऐसे 29 घंटे ही तो होंगे, ऐसे 29 आवर्स ही तो होंगे जब जिस ट्रैफिक के लिए हम डिजाइन कर रहे हैं उससे ज्यादा ट्रैफिक होगा। तो 365 डेज में 29 आवर्स कौन सी बड़ी बात है, इतना तो सह लेंगे। तो 29 आवर्स आउट ऑफ 365 डेज हम खुद मान करके चलते हैं, क्योंकि हम 30वें घंटे के लिए थर्टीएथ हाईएस्ट आवरली वॉल्यूम के लिए हम डिजाइन करते हैं। तो एक साल में ऐसे 29 आवर, तो 29 आवर्स आउट ऑफ 365 डेज, तो 365 इंटू 24 आवर्स लिख देंगे। तो यही वो प्रोबेबिलिटी होगी ना कंजेशन की, जब ट्रैफिक जैम लग सकता है, कंजेशन क्रिएट हो सकता है, क्योंकि हम 30वें के लिए डिजाइन कर रहे हैं। फर्स्ट के लिए इसलिए नहीं डिजाइन करते हैं क्योंकि 29 आवर्स ही तो हैं। अब सिर्फ ये 29 आवर्स के कंजेशन को अवॉइड करवाने के लिए इतना ज्यादा खर्चा क्यों करना, तो इसीलिए थर्टीएथ हाईएस्ट आवरली वॉल्यूम के लिए हम डिजाइन करते हैं। तो अगला फैक्टर जो ज्योमेट्रिक डिजाइन का है वो है ट्रैफिक कैपेसिटी, जो कि हम थर्टीएथ हाईएस्ट आवरली वॉल्यूम करते हैं, जिसमें हम ये खुद मान करके चलते हैं कि 0.33% चांसेस हैं कंजेशन होने के, जो कि चल सकता है। अगर इनका एवरेज लें तो एवरेज नहीं लेते हैं ना, एवरेज लेने से फिर कहीं ना कहीं वैल्यू, अगर मान लीजिए 30 का एवरेज ले लेंगे, मान लीजिए कि ऐसा ही कुछ डेटा आया कि कोई 15वें नंबर का ट्रैफिक आ गया, तो भी हम एक्सेस में ही डिजाइन कर रहे हैं ना, थर्टीएथ हाईएस्ट तक चल सकता है। 30वां इसीलिए सेलेक्ट किया गया कि एक साल में 29 घंटे तो चल जाएंगे कि अगर यहां पर कंजेशन लग भी जाए तो। आगे बढ़ते हैं, और ये भी कंजेशन कैसे मान करके चलते हैं, हम ऐसे मान करके चलते हैं कि आज अगर 2023 में कोई रोड कंस्ट्रक्ट होनी शुरू हुई है, वो 2025 तक कंप्लीट होगी, तो 2025 से लेकर के उसकी जितनी सर्विस लाइफ है, हम जितने टाइम के लिए उसे डिजाइन कर रहे हैं, उस सर्विस लाइफ के एंड होने तक कितना ट्रैफिक होगा उसके हिसाब से हम वो एस्टिमेट करके चलते हैं ना। तो जब इतने सालों बाद का कर रहे हैं तो प्रेजेंट में चांसेस कंजेशन के तो वैसे भी नहीं होंगे।
बेरोजगार बोल दो सर, क्यों मजे आ रहे हैं बेरोजगार बोल दो सर, क्यों बोल दें बेरोजगार? आप बेरोजगार हैं नहीं, टैग लगा हुआ है। बाहर जाएं, कल सुबह ही जाएं, बाहर निकलें, कमाने की दृष्टि से निकलें, कल ही रोजगार मिलेगा, कल ही पैसे आएंगे। बेरोजगारी का एहसास उस टाइम कर लीजिएगा जब आपका मन ही नहीं है कुछ करने का कि मैं तो कुछ करूंगा नहीं, ऐसे ही पैसे आ जाएं, तो आप बेरोजगार हैं। लेकिन अगर आप आज एफर्ट कर रहे हैं तो आज आप बेरोजगार मत बोलें अपने आप को, आज अपने आप को इन्वेस्टर बोलें। आप अपना टाइम इन्वेस्ट कर रहे हैं अपने फ्यूचर के लिए, तो अपने फ्यूचर के लिए टाइम इन्वेस्ट करना जो है वो कहीं भी कोई नेगेटिविटी नहीं है। बेरोजगार एक नेगेटिव वर्ड है। जस्ट से टू योरसेल्फ कि I am investing some time for my future, मैं वो कर रहा हूं अभी। अगर बेरोजगारी इतनी ही ज़्यादा है तो इस बात का अंदाज़ा लगा लीजिएगा, कल सुबह कोई लेबरर हायर करने के लिए सोच लीजिएगा कि कितनी मेहनत लगेगी। आपको कोई काम करवाना हो और कोई लेबरर भी अगर ढूंढना हो या किसी को अगर हायर करना हो तो सोचिएगा कितनी मेहनत लगेगी एक ऐसा इंसान ढूंढने के लिए जो आपका पर्टिकुलर काम कर दे। ठीक है, तो हम रुके हुए हैं, हम बेरोजगार बने हुए हैं हमारी मर्जी से कि हम एक चांस देना चाहते हैं अपने आप को एक अच्छी जॉब के लिए, तो उस चीज़ के लिए हम टाइम इन्वेस्ट कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि हम काबिल नहीं हैं, हम कुछ कर नहीं सकते, हम पैसे नहीं कमा सकते। पैसे आप ज़िंदगी में बहुत कमा लेंगे अगर आप पॉजिटिव रहेंगे और मेहनत करना जानते हैं, पैसे बहुत कमा लेंगे आप। सिर्फ बात प्रेजेंट की है कि प्रेजेंट में आपने ये डिसाइड किया है कि मुझे छः महीने एक साल अपने इस एग्जाम के लिए, इस तैयारी के लिए देने हैं, that is it. आगे बढ़ते हैं, डिजाइन स्पीड। अगला फैक्टर ज्योमेट्रिक डिजाइन का आता है डिजाइन स्पीड। पांचवा फैक्टर डिजाइन स्पीड मतलब वो मैक्सिमम स्पीड जिसके लिए आप डिजाइन कर रहे हैं। और मैक्सिमम की बात करें तो हम बोलेंगे हमारे हिसाब से मैक्सिमम तो लोगों के लिए है ना कि भाई इस रोड के ऊपर 100 किलोमीटर प्रति घंटा से ज्यादा मत चलाना, वो तो लोगों के लिए है। अब हमें लोगों की सेफ्टी इंश्योर करनी है तो उसके लिए तो हम बोलेंगे ना कि भाई इस हाईवे को इस प्रकार डिजाइन करना कि कम से कम 100 किलोमीटर प्रति घंटा वाला जो व्हीकल है वो भी सेफली इस पर चल पाए। तो हमारे हिसाब से हम कह रहे हैं ना कि कम से कम इतना तो डिजाइन कर देना कि इस स्पीड पे भी अगर कोई व्हीकल जा रहा हो तो वो सेफ रहे वहां पे। तो उसको बोल देते हैं कि मिनिमम स्पीड की कम से कम इतने के लिए तो डिजाइन करना। एक्सप्रेस वे है तो कम से कम 100 किलोमीटर प्रति घंटा के लिए तो डिजाइन करना कि वो वाला व्हीकल भी अगर जा रहा हो तो वो सेफ रहे। आपने रोड के ऊपर बोर्ड टांग दिया कि जी मैक्सिमम स्पीड लिमिट 100। अब जो आम इंसान जो रोड यूजर है वो उसको अगर यूज कर रहा है, वो बेचारा 100 पे अगर चल रहा है तो उसकी गलती थोड़ी ना, उसे तो बोला गया ना कि 100 मैक्सिमम है, 100 तक तो चल सकते हो, मतलब 100 तक। अब सेफ्टी कौन इंश्योर करवाएगा? जिसने रोड डिजाइन की है उसकी जिम्मेदारी बनती है ना कि कोई अगर 100 तक आप उसको बोल रहे हो कि आप 100 तक चलो, और अगर 100 तक चलने में उसको कोई प्रॉब्लम आ गई, रोड के डिजाइन की वजह से उसका कोई एक्सीडेंट हो गया, तो जिम्मेदार कौन है? ऑब्वियसली जिसने रोड डिजाइन की है या जो डिपार्टमेंट इसका ध्यान रख रहा है उसी की जिम्मेदारी बन जाती है। तो इसीलिए हम डिजाइन तो और ज्यादा स्पीड्स के लिए कर देते हैं, लेकिन लिमिट वहां पर थोड़ा सा कम रख देते हैं कि इतनी स्पीड तक ड्राइव करिएगा। एक्सप्रेस वे के लिए 120, रूलिंग का मतलब होता है डिजाइन पॉइंट ऑफ व्यू से मैक्सिमम जो सेफ है। रूलिंग का मतलब एकदम एक्सट्रीम वाला, तो डिजाइन पॉइंट ऑफ व्यू से मैक्सिमम सेफ कितनी स्पीड हो सकती है? 120, मिनिमम कम से कम 100 के लिए आप करिएगा।
नेशनल या स्टेट हाईवे की बात करें तो रूलिंग स्पीड 100 और मिनिमम 80 के लिए तो हम डिजाइन करेंगे कि 80 पे जाने वाला व्हीकल है वो भी वहां सेफली ड्राइव कर पाए। तो डिजाइन स्पीड इस तरीके से ऑप्ट की जाती है। डिजाइन स्पीड्स के अंदर 30 क्यों नहीं लिया सर, 30 ही लिया सर। यहाँ पे 29 क्यों लिखा सर? यहाँ 29 इसलिए लिखा क्योंकि एक साल के जो एक नंबर से लेके 30वें नंबर का जो ट्रैफिक था उनके अंदर हमने 30वें के हिसाब से डिजाइन कर दिया, 30वें नंबर के ट्रैफिक के हिसाब से डिजाइन कर दिया। इसका मतलब ऊपर के 29 ऐसे घंटे थे जिनमें इससे ज्यादा ट्रैफिक आ रहा था। ऊपर के 29 ऐसे घंटे थे जिनमें, जैसे 706 यूनिट ले लीजिए, 706 से ज्यादा ट्रैफिक आ रहा था, ऐसे 29 आवर्स थे, तो उन 29 आवर्स में ही तो कंजेशन होगा ना, इसीलिए यहाँ 29 लिया। वैष्णवी उज्जैनकर, आपको बहुत बहुत बधाई हो W R D J E Maharashtra में सेलेक्ट होने पर, आपकी मेहनत रंग लेकर के आए। मैं आशा करता हूँ कि आप और ज़्यादा अपने भविष्य के अंदर और ग्रो करें और आगे बढ़ते चले जाएं। और मैं ये भी आशा करूंगा कि आने वाले छः महीने बाद जब आप ज्वाइन कर लें और जब आप अपने वर्क के अंदर एक्टिव हो जाएं तो आप अपने बाकी मित्रों को ये बात भी बताएं कि ये मेरी लाइफ नहीं है, सब कुछ ये नहीं है, ये जॉब मेरी लाइफ का एक हिस्सा ही है। इसको ले लेने से ऐसा नहीं हो गया कि एकदम जिंदगी ही पलट गई है। ठीक है, खुशी तो है ही डेफिनेटली उस चीज़ की, लेकिन this is just the beginning of your career, it is just a step of your bright future. तो जो भी कॉम्पिटिशन एग्जाम्स होते हैं वो एक पहला कदम होता है, वो आपकी पूरी ज़िंदगी नहीं है। तो इतना स्ट्रेस भी मत लीजिएगा, ये बात आप अपने बाकी दोस्तों से कन्वे कर सकते हैं। सरफेस के कैरेक्टरिस्टिक्स, ज्योमेट्रिक डिजाइन का अगला हिस्सा सरफेस के कैरेक्टरिस्टिक। सरफेस कैरेक्टरिस्टिक्स का मतलब है कि अब जो व्हीकल का टायर है और जो पेवमेंट है उनके बीच में कैसा तालमेल है। आप अगर किसी ऐसी रोड पर जा रहे हैं जहां पानी गिरा हुआ है, कीचड़ है जिसके अंदर, तो आप अगर उसके अंदर अपना व्हीकल अगर चलाएंगे तो व्हीकल का व्हील ज्यादा घूमता है as compare to longitudinal direction में जो व्हीकल मूवमेंट करता है उससे, तो उसको बोलते हैं कि स्लिप करना। उसको क्या बोल देते हैं? स्लिप करना, कि व्हीकल जब मूव, उसका व्हील ज्यादा घूम रहा है, लेकिन जैसे एक बार एक बार व्हील अगर घूमेगा, आपने अपने व्हील के ऊपर एक पिन लगा दी, निशान लगा दिया, लेट से पिन तो क्यों लगाएंगे, निशान लगा दिया, ये एक बार घूम करके वापस यहाँ पे अगर आता है तो मतलब टू पाई आर या पाई डी दूरी तय होनी चाहिए थी। तो स्लिपिंग के केस में क्या होता है, ये पाई डी डिस्टेंस ट्रेवल नहीं होता, पहले ही ये पॉइंट घूम करके यहीं पे आ जाएगा, तो इसको बोलते हैं स्लिप करना। फिर आता है स्किड करना। स्किड करने का मतलब जब आप बाइक पे जा रहे हैं, एकदम से ब्रेक अप्लाई कर दिया आपने, तो अब आपके व्हील की मूवमेंट तो रुक गई है, व्हील्स नहीं मूव कर रहे हैं, लेकिन व्हीकल आगे मूव कर जा रहा है, तो इस केस में उसको बोलते हैं स्किड करना। मतलब लॉन्गिट्यूडिनल डायरेक्शन में मूवमेंट ज्यादा हो जाती है। ये जो टायर पे निशान लगाया था, ये एक बार यहां से यहां घूमता है तो ये पाई डी दूरी तय करने के बजाय उससे भी ज्यादा कर जाएगा। तो स्किडिंग वो सिनेरियो होता है जिसमें व्हील की मूवमेंट रुक चुकी है लेकिन व्हीकल आगे चलता जा रहा है।
स्लिपिंग वो सिनेरियो जिसमें व्हील घूम रहा है लेकिन व्हीकल आगे नहीं जा रहा, तो इसमें वो वाला एग्जांपल जैसे कीचड़ है तो उसमें अगर आपका व्हील घूमता चला जा रहा है तो वो स्लिप कर रहा है। स्किडिंग जब चोट लग जाती है, व्हीकल आप बोलते हैं बाइक से गिर गया, बाइक स्लिप कर गई, एक्चुअल में बाइक स्लिप नहीं करती है, बाइक स्किड कर जाती है। मतलब व्हीकल की व्हील की मूवमेंट रुक गई थी लेकिन मोमेंटम के कारण व्हीकल आगे चलता चला जा रहा था, जिसकी वजह से डिसबैलेंस हो गया कि अब अगर व्हील ही नहीं घूम रहा है तो आप अपने व्हीकल के डायरेक्शन को लूज कर देंगे, डायरेक्शन कंट्रोल नहीं रहेगा आपका। इसीलिए तो आजकल व्हीकल्स में क्या आ गया, एबीएस आ गया, एंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम आ गया। जितने भी 100 सीसी से ऊपर की बाइक्स अगर हैं, या फिर अगर आप कार्स का देखेंगे तो उनमें ईबीडी, ईबीएस ये सब फंक्शनैलिटीज क्यों दे दी गई। एंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम क्या करेगा, ब्रेक को एकदम से ऐसे पकड़ के नहीं रखेगा, वो ऐसे ऐसे इस तरीके से अप्लाई करेगा, कभी ब्रेक अप्लाई कर दिया फिर छोड़ दिया, फिर अप्लाई कर दिया फिर छोड़ दिया, जिससे कि व्हील की मूवमेंट कुछ ना कुछ रहे और हम अपने व्हीकल को टर्न भी कर सकते हैं जब ब्रेक्स अप्लाई कर रहे हो। जिन व्हीकल्स में एबीएस नहीं होता उनमें प्रॉब्लम क्या आती है, जैसे बाइक के अंदर एबीएस अगर नहीं है, आप एकदम से ब्रेक लगाएंगे तो ब्रेक लगाते ही व्हील्स जैम हो गए। अब आप एक ऐसी गाड़ी के मोशन में हैं जिसके व्हील्स घूम नहीं रहे हैं, मतलब टायर सिर्फ घिस रहा है। अगर टायर घिस रहा है तो उसको कैसे कंट्रोल करेंगे, कैसे डायरेक्शन देंगे आप उसको। आगे एकदम से डॉग आ गया मान लीजिए रोड पे, आपने एकदम से ब्रेक्स अप्लाई कर दिए, अब उस डॉग से कोलिजन बचाने के लिए आपको लेफ्ट राइट टर्न तो लेना पड़ेगा। अब बाइक पे है, एबीएस नहीं है उसमें, एकदम से आपने लेफ्ट टर्न लिया, व्हील का मूवमेंट है नहीं, गाड़ी के ऊपर कोई कंट्रोल नहीं रहा, डिसबैलेंस होकर के गिर जाएंगे। और एबीएस अगर होता तो क्या होता, ब्रेक्स की वजह से रिटार्ड तो हो रहा है व्हीकल, स्पीड रिड्यूस हो रही है, आप रेस्ट पे भी जा रहे हैं धीरे धीरे, स्पीड से धीरे धीरे जीरो की तरफ भी आप जा रहे हैं, और साथ ही साथ में व्हील की मूवमेंट भी मेंटेन थी क्योंकि वो उसको इस तरीके से कभी ब्रेक अप्लाई कर दिया फिर छोड़ दिया, ऐसे अप्लाई कर रहे हैं, जिसकी वजह से व्हील्स की मूवमेंट थी। और आपने डायरेक्शन भी अगर चेंज करनी थी, थोड़ा सा लेफ्ट राइट करना था उसका कोलिजन अवॉइड करने के लिए, तो वो भी कर पाते हैं। तो स्किड का मतलब है, कंक्लूजन हमारा ये था, स्लिपिंग का तो मतलब एक ही जगह पे अगर व्हील घूमता चला जाए, जितना डिस्टेंस उसको ट्रेवल करना चाहिए था एक बार घूमने पर उससे कम कर रहा है तो स्लिपिंग हो रही है। स्किड का मतलब कि व्हील की मूवमेंट रुक चुकी है लेकिन व्हीकल अभी भी मोशन के अंदर है, तो ये स्किडिंग आ जाता है। तो ये सरफेस कैरेक्टरिस्टिक के अंदर आता है कि हमारा व्हीकल जो है वो स्लिप भी ना करे, हमारे व्हीकल जो है उसके अंदर ब्रेक्स अप्लाई करते ही फ्रिक्शन मिले हमें, फ्रिक्शन मिले कितना, लेटरल डायरेक्शन में तो 0.15, लॉन्गिट्यूडिनल लेंथ की डायरेक्शन में जब आप सीधे सीधे जा रहे थे, ब्रेक अप्लाई कर रहे थे तो 0.35 से 0.4 तक मिले आपको। अगर आप कर्व के ऊपर थे, अगर आप कर्व के ऊपर थे तो व्हीकल की टेंडेंसी होती है लेटरल डायरेक्शन में मूव कर जाने की, इस तरीके से मूव कर जाने की, तो जो लेटरल डायरेक्शन में भी फ्रिक्शन मिले उसको, वो कितना मिले, 0.15 मिले। फिर उसके बाद सरफेस के कैरेक्टरिस्टिक्स आ जाते हैं कि सरफेस का अनइवननेस कितना है, बम्प्स कितने हैं। आप गए अंधेरे में, कोई रूम के अंदर जाना था, आप भागते भागते जा रहे थे, पता नहीं क्या आपका फोन गुम गया, फोन आ रहा था किसी का, चार्जर गुम गया, चार्ज करना था, ध्यान नहीं दिया, एकदम से सर टकरा गया दरवाजे पे या दीवार में, तो यहाँ पे क्या हो गया, स्वेलिंग आ गई, आप क्या है, बम्प आ गया, यहाँ पर क्या हो गया, बम्प हो गया। इसी तरीके से रोड के ऊपर भी बम्प्स होते हैं, ऊबड़ खाबड़ जगह अगर है तो इसको पता किया जाता है बम्प इंटीग्रेटर की मदद से। बम्प इंटीग्रेटर जो है ये बम्प्स बताता है या फिर अनइवननेस कितनी है रोड के सरफेस के ऊपर ये बताता है। तो नाम याद रखना है, बम्प इंटीग्रेटर का इस्तेमाल करते हैं। हालांकि ये अनइवननेस इंडेक्स अभी तक एज सच किसी एग्जाम में नहीं पूछा गया, नोट्स में लिख लीजिएगा, अगर कभी कहीं पे काम आ जाए तो यूज कर लीजिएगा, अदरवाइज याद करने की जरूरत नहीं है। क्लासिफिकेशन ऑफ रोड ये भी एज सच कहीं पे नहीं पूछा गया, टाइप ऑफ रोड या व्हीकल पर डे कितने जा रहे हैं उसके अकॉर्डिंग ये नहीं पूछा गया, बस नोट्स में अपडेट करना हो तो कर लीजिएगा। ज्योमेट्रिक डिजाइन एलिमेंट्स की बात करेंगे कल के सेशन के अंदर कि कौन कौन से एलिमेंट हैं, क्रॉस सेक्शन के कौन से हैं, हॉरिजॉन्टल Vertical alignment intersection के इनके कौन से हैं। टेक्निकल एस्पेक्ट्स कल के सेशन से हम स्टार्ट करेंगे। उम्मीद करता हूं आज के सेशन में एक ओवरव्यू आपको जरूर मिला होगा अच्छा, जिससे कि हम Highway Engineering का इंपॉर्टेंस समझ पाएं कि क्या इंपॉर्टेंस है इसका हमारा प्रैक्टिकल लाइफ में, जिससे कि जब हम पढ़ रहे होंगे तो रिलेट करते हुए चलेंगे हम, जिससे जब लाइफ में जब हाईवे पे जा रहे होंगे तो जो भी क्लास में पढ़ा है वो एक्चुअल में भी आपको दिखेगा वहां पर रिलेट होता हुआ। मेरा नाम है Sandeep Jyani, मिलते हैं हमारे अगले सेशन के अंदर। और अगर आप Civil Engineering A to Z बिल्कुल स्क्रैच से एकदम एडवांस लेवल तक पढ़ना चाहते हैं, जितना भी एई एग्जाम, जेई एग्जाम और उनसे भी ऊपर लेवल जो है उस लेवल तक अगर आप पढ़ना चाहते हैं, प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से, मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से, साथ ही साथ में क्वेश्चंस भी करना चाहते हैं, मतलब प्री टू मेंस कवरेज पूरा, उसके बाद उन्हीं से रिलेटेड टेस्ट सेशन, चाहे वो सब्जेक्ट वाइज टेस्ट हो चाहे वो वीकली टेस्ट हो, वो भी हम करेंगे। इसके लिए आप Sandeep Jyani CIVIL नाम की ऐप है जिसका आपको पिन चैट के अंदर भी और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगा। sandeepjyani.com वेबसाइट पे भी आप जा सकते हैं, वहां पे आपको ये कोर्स दिख जाएगा। इस कोर्स की व्यू डिटेल्स में जाएंगे आप, वहां पे अप्लाई कूपन का ऑप्शन होगा तो NEWSTART यूज कर सकते हैं आप, जिससे आपको टेन परसेंट इंस्टेंट ऑफ भी मिल जाएगा। आपको पता है हमारे सेशन जो हैं सुबह एक नौ बजे क्लास स्टार्ट होती है और वो नाइन ए एम वाला सेशन जो है वो लगभग ग्यारह बजे तक चलता है, कई बार थोड़ा एक्सीड भी हो जाता है, साढ़े ग्यारह भी। फिर उसके बाद इलेवन ए एम जो है वो हमारा प्रैक्टिस सेशन होता है। जो भी हम नाइन ए एम वाले सेशन के अंदर थ्योरी एंड एसोसिएटेड क्वेश्चंस, जो भी मेन सब्जेक्ट का कोर कंटेंट है वो यहाँ पढ़ते हैं विद एग्जाम्पल्स, जो एग्जाम्पल जरूरी है उसको समझने के लिए वो सारे। फिर उसके बाद इलेवन ए एम पर उसी से रिलेटेड प्रैक्टिस क्वेश्चंस जो हैं वो भी हम इस सेशन के अंदर इलेवन ए एम वाले सेशन में करते हैं, जो एक्चुअली आपका होमवर्क है। होमवर्क होना चाहिए था, मतलब ऑर्डिनरी क्लासेस की बात करें तो आपको पढ़ा दिया गया टॉपिक, क्वेश्चंस करवा दिए गए, अब आप उसी से रिलेटेड और क्वेश्चन और केसेस और प्रैक्टिस करें, तो वो भी हम इन सेशंस के अंदर ही कर लेंगे, जिससे कि आपको इस चीज़ में दिमाग ना लगाना पड़े कि क्या पढ़ना है क्या छोड़ना है, कौन से लेवल के क्वेश्चन करने हैं, कौन से क्वेश्चन नहीं करने, कौन से प्रोबेबल हैं, कौन से इंपॉर्टेंट हैं, कौन से ऐसे हैं जहां पर हमसे गलतियां हो सकती हैं। तो दोस्तों मिलते हैं। अगर आपने ये ऐप डाउनलोड नहीं किया तो नीचे लिंक मिल जाएगा, डाउनलोड कर सकते हैं। आप कोड यूज़ कर सकते हैं NEWSTART, जिससे आपको टेन परसेंट इंस्टेंट ऑफ मिलेगा। स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल में अभी shear force diagram, bending moment diagram जो है वो चल रहा है। इस चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने दोस्तों के साथ भी आप इसे शेयर कर सकते हैं। इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर सकते हैं। लाइव स्ट्रीम खत्म होने के बाद आप अपने वैल्यूएबल फीडबैक्स, कॉमेंट ये सब शेयर कर सकते हैं। ये आप ही की जिम्मेदारी है, आप ही की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, आप ही का चैनल है, तो अपनी पूरी ऑनरशिप और पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ बेझिझक आप जो भी विचार हैं वो लाइव स्ट्रीम खत्म होने के बाद अपने कमेंट्स में शेयर कर सकते हैं। Thank you so much, see you again.